Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to our channel. इस video में क्लास 10th Geography का जो चैप्टर है हमारा Lifelines of National Economy, इस चैप्टर को पूरी तरह से एक video में रिवाइज करने वाले हैं, समझने वाले हैं, कहां से सवाल आ सकता है, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स सब कुछ एक video में कवर करने वाले हैं। पर उससे पहले बहुत सारे बच्चे स्टेट बोर्ड से हैं और मुझे पता है जो बच्चे स्टेट बोर्ड से हैं वो सभी इस video का इंतजार कर रहे थे क्योंकि सारे वन शॉट हो गए, सिर्फ एक ये रह गया था सर। ठीक है, वेल एंड गुड। जो बच्चे cbse बोर्ड से हैं तो आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में इस एकेडमिक ईयर में यानी कि 2023-24 जो 24 में बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं उन बच्चों को ये एग्जाम नहीं आएगा। अब उन बच्चों को ये एग्जाम नहीं आएगा मतलब ये चैप्टर एग्जाम में नहीं आएगा। तो इस चैप्टर से क्या आएगा? सिर्फ मैप वर्क आएगा जो हम कंप्लीट मैप वर्क वाले चैप्टर में कवर कर लेंगे। ठीक है, रिपीटिंग इट अगेन, एक बार और अच्छे सुन लो क्योंकि कंफ्यूज बहुत होते हो। क्या कि ये जो चैप्टर है इस चैप्टर का सिर्फ मैप वर्क ही बोर्ड एग्जाम में आना है इस साल के एकेडमिक ईयर वाले, मतलब जो बोर्ड एग्जाम होना है उसमें चैप्टर के अंदर से डिटेल एक्सप्लेनेशन, क्वेश्चन आंसर्स वगैरह ये चीजें नहीं आना है फाइनल एग्जाम में। स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चों को आ रहा है, तो this is for you people. ठीक है, आपकी डिमांड पर, स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चों की डिमांड पर here is the chapter lifelines of national economy. पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे, हर एक चीज को टच करते चलेंगे और डिटेल में भी समझते चलेंगे। ठीक है, मतलब जल्दी जल्दी आराम से करेंगे। One Shot Revision के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। डिटेल एक्सप्लेनेशन एक नहीं दो दो चैनल पे, एक नहीं दो दो तीन तीन बार दे चुका हूं, तो you people can cover the detail explanation from there. One shot मैं आपको यहां दे रहा हूं हमारे अपने चैनल पे। शुरू करते हैं कहानी। इंट्रोडक्शन अगर जैसे देखें तो चैप्टर क्या है? Lifelines of national economy. Lifeline किस सेंस में कहा जा रहा है? लाइफलाइंस से यहां पे तात्पर्य यह है कि ऐसी एक चीज जिसने क्या करके रखा है, जोड़ के रखा है पूरी की पूरी इकोनॉमी को। क्या हो सकता है वो? तो वो है ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन दो चीजें हैं। ठीक है, ट्रांसपोर्ट कैसे? तो ट्रांसपोर्ट ऐसे कि कोई भी सामान कहीं भी प्रोड्यूस हो रहा है ना, जैसे मान लो एप्पल यहां प्रोड्यूस हुआ, अब इस एप्पल को आपको यहां बैठ के खाना है, तो ये सप्लाई लोकेशन हो गई, ये डिमांड लोकेशन हो गई। सप्लाई लोकेशन से डिमांड लोकेशन तक सामान उड़ के नहीं आएगा, उसे पहुंचाया जाता है। पहुंचाने वाला कौन होगा? बीच में होगा ट्रेडर। ठीक है, ट्रेडर पहुंचाएगा। अब ट्रेडर पहुंचाएगा तो ट्रेडर भी अपने सिर पे लेके नहीं दौड़ेगा कि सेब ले लो। ट्रेडर क्या करेगा? ट्रेडर ट्रक भरेगा, सेब का ट्रक आने दो। तो ट्रेडर ने क्या किया? ट्रांसपोर्ट किया सप्लाई लोकेशन से डिमांड लोकेशन तक सामान को। इस तरह से अगर आप देखेंगे तो इकोनॉमी जो चल रही है वो ट्रेड के बेसिस पे चल रही है। ट्रेड को सप्लीमेंट कर रहा है ट्रांसपोर्ट। तो transportation is the prerequisite condition for the development of the nation.
ट्रांसपोर्टेशन है तो सारी व्यवस्थाएं जुड़ी हुई है, समझे, सारी व्यवस्थाएं जुड़ी हुई है। तो इस सेंस में ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया, ट्रांसपोर्टेशन एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया। आगे बढ़े, कम्युनिकेशन दूसरी चीज है। अब क्या हो रहा है ना कि with the advancement in science and technology हम क्या देखते हैं कि ट्रांसपोर्टेशन स्विफ्ट हुआ है, ट्रांसपोर्टेशन और मजबूत हुआ है और बेहतरीन हुआ है। अब इस कनेक्टिविटी में चार चांद लग गए, कब? जब कम्युनिकेशन और एनहांस हो गया। ठीक है, आज सैटेलाइट कम्युनिकेशन है, लोग घर बैठे क्या है कहीं भी देश के किसी भी कोने में, दुनिया के किसी भी कोने में लोगों से जुड़ सकते हैं, बात कर सकते हैं। तो इस सेंस में transport and communication both plays a very important role in connecting the economy, ठीक है, in working as the lifelines for national economy. ठीक है, तो इस सेंस में ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन दोनों चीजें हमें चैप्टर में पढ़ना है। ठीक है, ट्रांसपोर्ट में हम क्या क्या पढ़ेंगे, लैंड, वाटर, एयर। ठीक है, लैंड, वाटर, एयर। कम्युनिकेशन में हम क्या क्या पढ़ेंगे, ट्रेड, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन। ठीक है, तो मतलब एक लिंक समझेंगे कि कैसे ट्रांसपोर्ट से ट्रेड हो रहा है और उस ट्रेड को और एफिशिएंट बनाता है कम्युनिकेशन। समझ में आया? एक बार और फिर से एक्सप्लेन करता हूं कि आपको यह समझना होगा कि कैसे ट्रेड, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन आपस में जुड़ा हुआ है, कि इस ट्रेड को प्रैक्टिकली पॉसिबल करवाने में सप्लाई लोकेशन से डिमांड लोकेशन तक सामान, उस ट्रेड को प्रैक्टिकली पॉसिबल करवाने में ट्रांसपोर्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए ट्रक तो लगेंगे, तो ट्रेड ट्रांसपोर्ट आपस में कनेक्टेड है and communication is playing a very crucial role over here. Communication चीजों को जोड़ने में एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। कैसे कम्युनिकेशन एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है कि ट्रेड और एफिशिएंट हो गया ना, फोन लगा के हाँ भाई साहब सामान आने दो, जाने दो, तो उस टाइप से कम्युनिकेशन जो है तो ट्रेड को, ट्रांसपोर्ट को आपस में और एफिशिएंटली एक नेटवर्क क्रिएट कर रहे हैं जिससे इकोनॉमी चल रही है। फाइन, तो we can conclude with this. ये रिलेशन समझ में आया क्या कि एक dense and efficient network of transport and communication is prerequisite for local, national and global trade of today. ठीक है, कम्युनिकेशन होगा और ट्रांसपोर्ट होगा तो उससे मूवमेंट ऑफ गुड्स होगा और उस मूवमेंट से ही आपको क्या देखने को मिल रहा है, लोकल, नेशनल और ग्लोबल लेवल पे ट्रेड प्रैक्टिकली पॉसिबल हो पाएगा। फाइन, तो this is the story, this is the story, got it. Transport communication में सारी कहानी। अब अगर हम शुरू करें क्या, तो चैप्टर की रूपरेखा कुछ इस तरह से बाबू, क्या कि ट्रांसपोर्ट में लैंड, वाटर और एयर ट्रांसपोर्टेशन पढ़ना है। ठीक है, तो जमीन के रास्ते जो जो ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, तो रोड के रास्ते होता है जमीन, मतलब जमीन पे ही रोड है, जमीन पे ही रेलवेज है, जमीन पे ही पाइपलाइन है। तो क्या देखने को मिल रहा है आपको कि लैंड ट्रांसपोर्टेशन के अंदर भी तीन सब हेड मिल जाएंगे। क्या क्या तीन सब हेड मिल जाएंगे कि जमीन पे ही आपका रोड ट्रांसपोर्टेशन है, जमीन पे ही आपका क्या है, रेलवेज है, और जमीन पे ही आपका पाइपलाइन है। अब आप सोच रहे होंगे सर पाइपलाइन में बैठ के तो मैं कभी गया नहीं इधर से उधर, आप नहीं गए तो क्या? ट्रांसपोर्टेशन में गुड्स एंड पीपल दोनों का मूवमेंट देखा जाता है, सामान तो जा रहा है, ठीक है। In fact this is one of the most efficient means of transportation for goods, goods के ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक एफिशिएंट मींस है पाइपलाइन। सारा सब कुछ एक एक से बेहतरीन तरह से समझते हैं, आ जाओ। देखो अब यहां पे एक चीज समझना, cbse का जब ये चैप्टर cbse में आया करता था पिछले साल तक cbse बोर्ड में, तो ये फेवरेट एरिया हो जाता था यहां से सवाल बनने का। कौन सा? कि ट्रांसपोर्ट में roadways, how roadways have preceded over railways, advantages of roadways, roadways के रोडवे, रोडवेज के बारे में अच्छा अच्छा लिखो, इस टाइप से कुल मिला के, ठीक है। तो जैसे अगर आप यहां देखोगे तो रोडवेज जो है तो India is having one of the largest road network in world. The reason is very simple, we are the seventh largest country, Thala for a reason, and we are and we and we are, uh, one of the most populous country, ठीक है। तो कनेक्टिविटी तो जरूरी होगी होगी, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, एग्रीगेटिंग टू 62.16 लाख किलोमीटर, ठीक है। इतना बड़ा आपको क्या देखने को मिल रहा है, इतना डेंस, इतना बड़ा रोड नेटवर्क है हमारे देश में, ठीक है। इतना बड़ा, इतना डेंस रोड नेटवर्क है हमारे देश में, ठीक है। और इसी के चलते roadways have preceded railways. Preceded मतलब रेस लगवाओगे अगर तो रेलवेज जो है तो उसके आगे रोडवेज निकल गए हैं। अब बोलोगे सर गाड़ी से ज्यादा तो ट्रेन चलती थी। कहने का मतलब यहाँ पे है कि roadways as a means of transportation have taken edge, ठीक है। Roadways as a means of transportation have taken edge over railways. Railways से बेहतर है रोडवेज, समझ में आया? क्यों है ये पूछा जाएगा, ये नहीं पूछा जाएगा कि रोडवेज रेलवे से बेहतर है कि नहीं है, क्यों है ये पूछा जाएगा, ठीक है। तो what are the reasons, what are the advantages of roadways, why roadways have preceded over railways, किसी भी तरह से सवाल बन सकता है। तो अगर हम समझने की कोशिश करें तो पहला पॉइंट है construction cost is much lower. Railway बनाना है तो पूरा ट्रैक बिछाओ, पटरी लगाओ, रेल के इंजन, रेलवे स्टेशन बढ़ाओ, ठीक है। रोडवेज में कुछ नहीं है, बस एक डंडा लगाना है यहाँ पे, बस स्टॉप लिखना है उस पर, और बस स्टॉप लिख दो, वहां आगे बस रुक जाएगी, वहां से आदमी चढ़ जाएगा, फाइन। तो रोड कंस्ट्रक्शन जो है रेलवेज के अपेक्षाकृत सस्ता बैठता है, ठीक है। वन जीरो इनके बीच में अगर कंपटीशन करवाओगे तो roadways have preceded over railways because construction cost is much lower, ठीक है। दूसरा, road can traverse cross comparatively more dissected and undulating topography, ठीक है। रोड जो है ना, तो रोड्स के रास्ते आप क्या है कि मोर डाइसेक्टेड, अनडुलेटिंग, उबड़ खाबड़ जमीन जो है, ठीक है, ट्रेवर्स मतलब क्रॉस करना। तो रोड ट्रांसपोर्टेशन का ये एडवांटेज है कि आप कैसी भी उबड़ खाबड़ ऊपर नीचे वाली जमीन जो है तो वो, अ, रोड के थ्रू पास कर सकते हो, आसानी से एक जगह से दूसरी जगह आ सकते हो, ठीक है, रेलवेज के थ्रू नहीं जा सकते, समझे।
क्योंकि रेलवेज वही है, ट्रेन ऊपर पहाड़ पे नहीं चढ़ेगी ना, लेकिन रोड गोल गोल घूमते घूमते इन वादियों में ऊपर, तो वो हो गया एक एडवांटेज। तीसरा है roads can negotiate higher gradient of slope. अब मान लो कहीं पे स्लोप बहुत ज्यादा है, हायर ग्रेडियंट ऑफ स्लोप मतलब कि स्लोप बहुत ज्यादा है, तो वही वाली बात है, यहाँ पे क्या है, टोपोग्राफी ऐसी उबड़ खाबड़ है तो उसको भी डाइसेक्ट कर सकता है रोड, टनल्स बना देंगे हम चीर फाड़ करके, ये सारी चीजें। अब जैसे अगर आप देखोगे रोडवेज के केस में, तो रोडवेज के केस में तीसरा एडवांटेज ये है कि अगर स्लोप भी बहुत ज्यादा होगा पहाड़ी क्षेत्र, वहां पे भी ट्रेन पहुंचना डिफिकल्ट होगा, रोड आसानी से पहुंच जाएंगे, है ना। तो ये तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा पॉइंट क्या है, roads transportation is economical to transport goods और पर्सन ओवर शॉर्ट डिस्टेंस। छोटे डिस्टेंस पे आपको सामान पहुंचाना है, जैसे फॉर एग्जांपल आपको दिल्ली से चेन्नई जाना है, बहुत दूर का डिस्टेंस है, तो बहुत दूर तो आप फ्लाइट से जाओ सही रहेगा। लेकिन अगर आपको क्या करना है, आपको जैसे इंदौर से भोपाल चलना है, ठीक है, इंदौर से भोपाल का रास्ता है तीन घंटे, और बहुत तेज गाड़ी भगा के ले जाओगे तो ढाई घंटे, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, अब जैसे अगर आप देखोगे, अब या अगर आप यहाँ एयरवेज से जाने की सोचोगे तो एक घंटा तो चेक इन में लग गया, और वो धीरे धीरे कुर्सी की पेटी बांधी है, खोली है, ये करते करते क्या कर देंगे, आधा घंटा निकाल देंगे फ्लाइट में। तो केस क्या हो रहा है ना, केस ये हो रहा है कि वो शॉर्ट डिस्टेंस पे आपको चलना है तो रोडवेज से कनेक्टिविटी ज्यादा बेहतर है when compared with the airways, या फिर रेलवेज की बात करो तो शॉर्ट डिस्टेंस पे क्या हो रहा है, आपके दोस्त के यहाँ जाना तो आप ऐसा तो नहीं कि रेलवे स्टेशन बनाओगे दोनों के घर के बीच में, रोड से चले जाओगे। तो रोड ट्रांसपोर्टेशन इकोनॉमिकल है to transport goods and passenger over short distance. तीसरा हो गया, चौथा भी हो गया, पांचवे पे आए हम। रोड जो है आपको door to door service provide करते हैं भाई साहब, ठीक है। Thus cost of loading and unloading is much lower. Road से आपने ट्रक में सामान भरा वो सेब, और वो सीधे आपके घर के सामने आके और आपके मुंह में सेब दे दिया जाएगा, ठीक है। अब लेकिन आप दूसरे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन से अगर अगर मान लो कि वो ट्रेडर ने सेब जो है तो रेलवे से पहुंचाए होते, तो पहले एक स्टेशन पे उसको सामान छोड़ के आना होता, फिर ट्रेन चलती पहुंचती दूसरे स्टेशन, फिर वहां से आपके घर तक के लिए फिर आपको, मतलब रेलवेज आपको डोर टू डोर कनेक्टिविटी नहीं दे रही है, उसको दूसरे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट की जरूरत पड़ती है, और वो दूसरा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट कौन है, रोडवेज ही है। तो जलवा है रोडवेज का, समझ में आया? अगला पॉइंट ही वही है कि road transport is also used as feeder to other modes of transport. अगर दूसरे मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट को अगर आपको कनेक्ट करना है, मतलब वही है कि आप एयर ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू दिल्ली से चेन्नई जल्दी पहुंच जाओगे, लेकिन दिल्ली में दिल्ली एयरपोर्ट तक पहुंचने के लिए तो रोडवेज के थ्रू ही जाना पड़ेगा। आपकी गाड़ी जो चलेगी तो ऐसा नहीं है कि आपके घर से आपको उठा के और सीधे एयरपोर्ट पे कोई एक हेलीकॉप्टर वहां से वहां तक चलेगा आपके लिए। पॉइंट क्या हो रहा है कि दूसरे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जो है, रेलवेज हो गया, एयरवेज हो गया, तो उनके पॉइंट ऑफ कनेक्शन है, और उनके पॉइंट ऑफ कनेक्शन जो है वो रोडवेज से ही जुड़ते हैं, ठीक है। फीडर की तरह काम करता है रोड ट्रांसपोर्टेशन। हेंस सिक्स जीरो के साथ में रोडवेज को विजेता घोषित किया जाता है। These are the advantages of roadways. This is why roadways have preceded over रेलवेज, किसी भी तरह से सवाल आएगा बनेगा, वेरी गुड, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, तो हमने रोडवेज के एडवांटेज तो देख लिए। अब अगर आप देखोगे ना तो ये वाला तो एक पार्ट हो ही गया, favourite question, favourite question, favourite question का answer on one slide clear. आगे बढ़े तो अब जैसे अगर आप देखोगे Geography है ना, Geography का बहुत पुराना रिश्ता है क्लासिफिकेशन के साथ में। Geography में हर चीज का क्लासिफिकेशन होते जाता है। तो वैसे ही रोडवेज की अगर बात करें ना, तो रोड्स जो हैं, तो रोड्स को उनकी कैपेसिटी के हिसाब से क्लासिफाई किया जा सकता है। कैसे क्लासिफाई किया जा सकता है कि आ, अब आपको यहाँ पे मैं हिंट दे रहा हूं या फिर बोलते हैं ना कि निंजा टेक्निक बता रहा हूं क्या, कि आपको दो चीजें ध्यान रखना है। अलग अलग क्लासिफिकेशन है रोड्स के, जैसे गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे है, नेशनल हाईवे है, स्टेट हाईवे है, अदर रोड्स है, बॉर्डर रोड्स है। तो ऐसे मल्टीपल रोड्स हैं, मल्टीपल टाइप ऑफ रोड्स हैं, है ना। अब ये मल्टीपल टाइप ऑफ रोड्स जो है, तो इन मल्टीपल टाइप ऑफ रोड्स का जैसे अगर आप समझोगे चीजों को, तो इनमें हर रोड कहीं ना कहीं एक बिंदु से दूसरे बिंदु को जोड़ रहा है, ठीक है, मेरी प्यारी बिंदु। तो पॉइंट ऑफ कनेक्शन आपको एक चीज ध्यान रखना है हर रोड में, और दूसरा रखना है अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबल, मतलब कि मैं नहीं तो कौन में, ठीक है। तो <laughs> यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे केस जैसे देखोगे आपको दो चीज ध्यान रखना है। पॉइंट ऑफ कनेक्शन क्या है, पॉइंट ऑफ कनेक्शन मतलब क्या है कि जैसे अगर आप फॉर एग्जांपल, जैसे अगर आप क्या बोलते हैं गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे के बारे में पढ़ रहे हो, तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे जो है ये एक टाइप ऑफ रोड है। अब गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे दो पॉइंट कौन कौन से जोड़ता है, point of connection. Similarly national highway भी किन पॉइंट्स को जोड़ता है, स्टेट हाईवे किन पॉइंट्स को जोड़ता है, डिस्ट्रिक्ट रोड्स किन पॉइंट्स को जोड़ता है। तो पॉइंट ऑफ कनेक्शन एक सब रोड के अंदर आएगा, और दूसरी चीज जो सब रोड के अंदर आना है वो कि who is the authority, authority responsible for its development, its maintenance, its implementation. समझ गए ना कि उसको बनाने में, संरक्षण करने में, मैनेज करने में कौन है वो व्यक्ति जो मैनेज कर रहा है। हर रोड में यही आएगा। मैं आपको इसका प्रैक्टिकल एग्जांपल बताता हूं, ठीक है। मतलब ये निंजा टेक्निक है याद रखने की, रटना कुछ नहीं पड़ेगा। तो क्लासिफिकेशन ऑफ रोड्स की अगर बात करें तो क्लासिफिकेशन रोड्स में जैसे पहला आया गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे। नाम सुन के ऐसा लग रहा है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे, ऐसा कोई सोने वोने की रोड नहीं है, रोड वही डामर की बनी है, लेकिन पॉइंट क्या है, स्मूथ एकदम मक्खन, ठीक है। Four lane, six lane, six lane super highway, four lane तो छोटा पड़ जाएगा। तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे जो है, तो these are the, these are the six lane super highways, ठीक है, विच आर कनेक्टिंग. देखो ninja technique one, point of connection क्या है कि कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, दिल्ली, ठीक है। तो कंट्री के चार एक्सट्रीम पार्ट्स को, ये दिल्ली हो गया, ये मुंबई हो गया, ठीक है, ये चेन्नई हो गया, ये कोलकाता हो गया। कंट्री के चार एक्सट्रीम पार्ट्स को, कंट्री के चार एक्सट्रीम पार्ट्स को जोड़ के रखा है इस क्वाड्रिलेटरल ने, ठीक है, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल ने। सिक्स लेन सुपर हाईवे है, ठीक है, साए साए गाड़ी निकलती है एकदम। अब इस पूरे प्रोजेक्ट को मेंटेन करने का, मैनेज करने का काम किसके जिम्मे आता है? NHAI, national highway authority of India को मैनेज करता है, मेंटेन करता है, ऑपरेट करता है। फाइन। इसमें एक चीज और ध्यान रखने वाली ये है छोटी सी, क्या कि इस गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे में एक नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है और एक ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है। नॉर्थ साउथ कॉरिडोर जो है तो ऊपर श्रीनगर से कन्याकुमारी तक जोड़ रहा है, इधर जैसे अगर आप देखोगे पोरबंदर गुजरात से लगा के सिलचर आसाम तक जोड़ रहा है, ठीक है। तो ये golden quadrilateral super highway. Technique क्या है? टेक्निक क्या है? Point of connection Kolkata, Chennai, Mumbai, Delhi, और अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबल में implemented by NHAI, national highway authority of India. समझ गए? आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेशनल हाईवेज, नेशनल हाईवे, स्वागत करो इनका। अब अपने को वही टेक्निक्स है, पॉइंट ऑफ कनेक्शन क्या है? तो नेशनल हाईवे जो है ना पूरे नेशन में फैले हुए हैं, तो नेशनल हाईवे पूरी कंट्री में अलग-अलग क्या कर रहे हैं, पूरी कंट्री में अलग-अलग, जैसे दे-, देखोगे आप तो primary road system which links extreme parts of the country, तो पूरी कंट्री में अलग-अलग स्टेट को जोड़ना, कंट्री को इस कोने से उस कोने तक जोड़ कर रख देना। तो अगर जैसे देखोगे ना तो primary road system national highway है। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल तो अलाइट क्लास, ठीक है, मतलब चार मेजर सिटीज को जोड़ रहा है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे। लेकिन ये जो आप देख रहे हो ना, ये सीपीडब्ल्यूडी के द्वारा मैनेज किया जाता है, जैसे ये एनएचएआई के द्वारा, national highway authority of India के द्वारा, तो वैसे ही यहाँ पे अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबल कौन है? सीपीडब्ल्यूडी, मतलब central public work department, the only active department which works very well, ठीक है। तो सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट जो है तो उसके द्वारा क्या किया जाता है, मेंटेन्ड है, मैनेज्ड है, और ये एक प्राइमरी रोड सिस्टम है जो कि कंट्री के एक्सट्रीम पार्ट्स को कनेक्ट करता है। Third, state highway, ninja technique वही रहेगी, पॉइंट ऑफ कनेक्शन जो रहेगा स्टेट हाईवे के, तो it links state capital with different district headquarters. मतलब जैसे एक ये राज्य है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल, अब भोपाल से अलग-अलग राज्यों, अलग-अलग जिले जो है मध्य प्रदेश के अंदर, तो उन, आ, कह सकते हैं उन डिस्ट्रिक्ट्स को जोड़ने का काम करता है, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स को स्टेट कैपिटल से जोड़ने का काम करता है स्टेट हाईवे। स्टेट हाईवे को मेंटेन मैनेज कौन करता है? पीडब्ल्यूडी, ठीक है, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, ठीक है, हर स्टेट का पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट हो गया। फिर आता है डिस्ट्रिक्ट रोड, तो अब हम स्टेट के अंदर से भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर पहुँच गए, तो डिस्ट्रिक्ट का भी एक हेडक्वार्टर होता है, ठीक है, जिसको जोड़ के रखा है किसने, जिसको जोड़ के रखा है स्टेट हाईवे ने। तो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को जैसे अगर आप देखते हैं तो डिस्ट्रिक्ट के अंदर दूसरे छोटे मोटे टाउन्स जो रहते हैं उनसे जोड़ना, जोड़ा जाता है। तो पॉइंट ऑफ कनेक्शन क्या हो गया डिस्ट्रिक्ट रोड्स में, link district headquarters with other places of district, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को डिस्ट्रिक्ट की दूसरी प्लेसेस से मेंटेन मैनेज किया जाता है इसको जिला परिषद के द्वारा, सिंपल। अब आता है अदर रोड्स, ठीक है, अदर्स रोड नहीं आएगा, एक सेकंड, हमारा माइक ही निकल गया, इतनी जोर से पढ़ा दिया। अगला जैसे देखोगे तो क्या है, अदर रोड्स। अब अदर रोड्स में क्या जाएगा आपका, तो अब क्या होगा, देखो आपने डिस्ट्रिक्ट रोड्स भी कर लिया, सारा सब कुछ कर लिया, अब पॉइंट ये बच रहा है कि अदर रोड्स में क्या, तो अदर रोड्स में जैसे देखा जाए तो अदर रोड्स में आप क्या जाएंगे कि जितना भी इंपॉर्टेंट, मतलब जैसे विलेजेस वगैरह हो गए, तो उन विलेजेस को इंपॉर्टेंट टाउन्स वगैरह के साथ जोड़ने का काम, ठीक है। तो link rural areas with towns, rural areas जो है, ग्रामीण क्षेत्र जो होते हैं, उन ग्रामीण क्षेत्रों को टाउन्स के साथ जोड़ने का काम किया जाता है, ग्रामीण क्षेत्रों को शहरों के साथ जोड़ने का। अब आपने कभी देखा होगा, I don't know कितने लोग गांव गए हैं, गांव में आपने देखा होगा कि एक अच्छा अगर साफ सुंदर सुथरा, मतलब साफ सुथरा और सुंदर सा रोड दिख रहा है, तो उस पे एक वहां पे रोड स्टार्ट होता है जहां वहीं पे एक लोहे की वो लगा दी जाती है कैसे झंडी टाइप की, ठीक है, उस पे लिखा रहता है प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत इतनी इतनी राशि प्राप्त हुई, इतना इतना इतनी लंबाई है, इतनी लागत लगी और इनके द्वारा बनाया गया है ना। तो link rural areas with towns, roads constructed under Pradhan Mantri Gramin Gramin Sadak Yojana. गांव में जो सड़क योजना चल रही है उसके चलते इंप्यूटस मिलता है, फंड मिलता है और उससे ये रोड बनाए जाते हैं, ठीक है। तो जो रूरल एरिया को टाउन्स से जोड़ रहे हैं वो हो गए अदर रोड्स। और लास्ट में आते हैं आपके border roads. Border roads, the name itself is explaining क्या कि वो एरिया जो वो रोड जो बॉर्डरिंग एरियाज में बने होते हैं। बॉर्डरिंग एरिया मतलब कि कंट्री की बॉर्डर, जैसे चाइना बॉर्डर है तो अब चाइना बॉर्डर पर रोड बनाने कौन जाएगा भाई साहब, ठीक है, डर लगता लोग, तो फिर वहां पे हमारे जवान आते हैं। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है, तो ये आर्मी का एक विंग है which was established to construct the roads in the strategic areas. Point of connectivity क्या हो गया, पॉइंट ऑफ कनेक्शन हो जाएगा, स्ट्रेटेजिक एरियाज में रोड बनाते हैं। कौन मेंटेन मैनेज करता है, तो बॉर्डर, ठीक है, बीआरओ, जैसे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन 1960 में इस ऑर्गेनाइजेशन को स्टैब्लिश किया गया था, जो कि ये रोड्स कंस्ट्रक्ट करती बॉर्डर एरियाज में, ठीक है। Develops and maintains strategic roads in border areas, ठीक है, स्ट्रेटेजिक रोड जो है बॉर्डर एरियाज में बनाने का काम करती है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ब्रो, ठीक है। तो border road organisation strategic road बनाने का काम करती है इन दी स्ट्रेटेजिक एरियाज। समझ में आया, बॉर्डर रोड्स, ये बॉर्डर रोड्स हो गए आपके। तो you have to focus on these, ठीक है। 1 2 3 4 5 6, 6 है, ठीक है, छह, छह है। और एक और क्लासिफिकेशन है, मतलब वो इस क्लासिफिकेशन में है, ये तो कैपेसिटी के हिसाब से क्लासिफिकेशन हो गया कि कहां पॉइंट ऑफ कनेक्शन है और कौन उसको मैनेज कर रहा है, उस हिसाब से गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, सुपर हाईवेज हो गए, नेशनल हाईवेज हो गए, स्टेट हाईवेज हो गए, डिस्ट्रिक्ट रोड्स हो गए और बॉर्डर रोड्स हो गए और अदर रोड्स हो गए, ठीक है, ये छह रोड हो गए। अब अगर आप जिस देखोगे ना तो एक पॉइंट और आएगा कि रोड की क्वालिटी के हिसाब से, रोड की क्वालिटी के हिसाब से, ठीक है, मटेरियल यूज के हिसाब से कि रोड किस तरह का रोड बना है। Roads can further be classified into two groups. वो कौन कौन से? वो है मेटल्ड रोड्स, ठीक है। मेटल रोड्स में अब ये गलती मत कर देना, जैसे तुमने गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में ये सोच लिया होगा कि सोना लगा होगा सर मेरे को तो कुछ नहीं करना, जाके रोड खोदना है बस, सोने का रोड होगा। तो यहाँ पे भी मेटल रोड से तात्पर्य ये नहीं कि लोहे का रोड बना दिया है। मेटल रोड मतलब कि the road made of cement, concrete और इवन बिटुमिन ऑफ कोल, डामर वामर से बड़ा बना होता है जो रोड, जो कि पक्का रोड की कैटेगरी में आता है, जिसपे मतलब जो ऑल सीजन मोटरेबल रोड्स होते हैं ना, कंक्रीट के बने हुए रहते हैं, जिसे ऑल वेदर रोड कहा जाएगा। तो क्या हो रहा है, roads can be classified on the basis of type of material used, जिस तरह का मटेरियल इस्तेमाल किया जा रहा है उस तरह के मटेरियल के हिसाब से एक होते हैं मेटल्ड रोड्स और दूसरे होते हैं अनमेटल्ड रोड्स, ठीक है। तो मेटल रोड्स में क्या जाएगा, मेटल्ड रोड्स में, अ, ऑल वेदर रोड्स आ गए अपने, और अनमेटल्ड रोड्स जो है तो अनमेटल्ड रोड्स में आप क्या जाएँगे, कच्चा रोड, ठीक है। तो made of mud and sand, ठीक है, made of mud and sand, go out of use in rainy season. जब बारिश होती है तो फिर क्या है, चार महीने इस रोड पे कुछ नहीं जाएगा, सिर्फ उस पर क्या जाएँगे, गाय भैंस जाएगी, क्योंकि वो रोड फिर क्या हो जाते हैं, कीचड़ मच जाता है, खराब हो जाते हैं, आउट ऑफ यूज हो जाते हैं। तो इस तरह से टाइप ऑफ मटेरियल यूज्ड के हिसाब से मेटल और नॉन मेटल हो गया, ठीक है, मेटल और अनमेटल रोड हो गया। अब एक फैक्ट जैसे अगर आप देखोगे तो उस फैक्ट में क्या दिया गया कि वर्ल्ड की जो लॉन्गेस्ट हाईवे टनल है, ठीक है, हाईवे टनल मतलब क्या होता है समझते हो कि एक रोड है, अब ये तो सा, साधारण सा रोड हो गया, और दूसरा रोड कहाँ निकलेगा, यहीं पे अगर पहाड़ होता है ये, तो दूसरा रोड ऐसा निकलेगा कि इस पहाड़ को यहाँ पे गड्ढा करेंगे और यहाँ से एक पूरा टनल बना के निकाल देंगे। तो वर्ल्ड की जो लॉन्गेस्ट और हाई एल्टीट्यूड पे भी है, ऐसा भी नहीं कि रोड पे बना रहे हो ये टनल, पहाड़ पे, अब दिखती बात है कि जहाँ पहाड़ रहेंगे वहीं टनल बनाना पड़ेगी। तो अटल टनल जो है, ठीक है, अटल टनल जो है, तो it is world's longest highway tunnel, ठीक है, अटल टनल जो कि कितनी किलोमीटर की है, 9.02 किलोमीटर, 9 किलोमीटर तक पहाड़ के नीचे खोदे जा रहे हैं, खोदे जा रहे हैं, इधर से घुसे उधर निकाल दिया, ठीक है। तो ये लॉन्ग वर्ल्ड की हाईएस्ट, वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट हाईवे टनल है अटल टनल, जो, जो कि बनाई गई थी किसके द्वारा, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। अगेन ब्रो, ठीक है, तो bro code, BRO is a very important organisation where it comes to create road in the strategic areas. अब जैसे ये चाइना बॉर्डर के पास में रोड बना है, ठीक है, so this tunnel connects Manali, मतलब चाइना बॉर्डर तो नहीं, लेकिन आप कह सकते हो कि चाइना बॉर्डरिंग स्टेट्स है ना, तो मनाली टू लाहौल स्पीति वैली, लद्दाख तक पहुँच गए, ठीक है। तो Manali to Lahaul Spiti valley throughout the year, ठीक है। अब होता क्या था कि ये उस एरिया से टनल निकली है जहाँ पे पहले क्या होता था, पहले earlier the valley was cut off, the earlier the valley was cut off for about six month, six months each year owing to heavy snowfall. बहुत ज्यादा स्नोफॉल होता था, तो बहुत ज्यादा स्नोफॉल होने के कारण क्या होता है कि छह महीने के लिए ये रास्ता पहले बंद रहता था, लेकिन जब से अटल टनल बना है, ठीक है, तो the tunnel is built with ultra modern specification in the Pir Panjal range of Himalayas At an altitude of 3000 metres from the mean sea level. समुद्र स्तर से छह, समुद्र स्तर से 3000 मीटर ऊपर ये अटल टनल बनाई गई है, जिसकी ऑब्जेक्टिविटी क्या है, जिसकी ऑब्जेक्टिविटी ये है कि एक तरह से ये 9 किलोमीटर टनल के थ्रू एक ऑल सीजन मोटरेबल रोड बना दिया उन्होंने अंदर ही अंदर, ठीक है, बधाई हो। तो ये हमारा रोड्स वाला पार्ट हो गया, रोड ट्रांसपोर्टेशन। इस चैप्टर में लैंड ट्रांसपोर्टेशन के अंदर रोड ट्रांसपोर्टेशन में हमने रोड की इंपॉर्टेंस, क्लासिफिकेशन, टाइप्स वगैरह सब देख लिए, है ना। अब आते हैं क्या कि लैंड ट्रांसपोर्टेशन में तो रेलवेज भी आता है, ठीक है, तो रेलवेज की बात करते हैं। Railways as a mode of transport for both freight and passenger. आधा देश जो है, आधे से ज्यादा देश जो है तो वो रेलवेज का शुक्रगुजार है कि रेलवेज है, क्योंकि रेलवेज से बहुत ज्यादा सामान और यात्री दोनों ही ट्रैवल करते हैं, ठीक है। जैसे रोडवेज ने ये बोल तो दिया कि रेलवेज से ज्यादा बेहतर मैं हूं, लेकिन आपको ये समझना होगा कि वॉल्यूम ऑफ ट्रांसपोर्ट जो रेलवेज से होता है वो रोडवेज से नहीं हो सकता है। मतलब कि आप देखो कितनी दूर दूर पहुंचाना है, जल्दी भी पहुंचाना है, सामान भी पहुंचाना है, इकोनॉमिकल वे में भी पहुंचाना है, बाय लैंड ही पहुंचाना है। वैसे तो वाटर, वाटरवेज या फिर water as a means of transport cheapest होता है, लेकिन जब आपको लैंड पे ही अब रास्ता ही नहीं है, पानी नहीं है, तो अब ऐसा थोड़ी ना कि पानी बहरा ऐसे बहाते जाओगे और फिर नाव चलाते जाओगे। तब आपको जब रोड पे ट्रांसपोर्ट करना है तो रेलवेज बहुत इंपॉर्टेंट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट बन जाता है for both freight and passengers, ठीक है, सामान के लिए भी और यात्री के लिए भी। समझ में आया? यूज्ड फॉर मल्टीपल एक्टिविटीज। अब रेलवेज का यूज भी देखो मल्टीपल है, जैसे बिजनेस के लिए, साइट सीइंग के लिए, पिलग्रिमेज के लिए। बिजनेस तो समझ में आ गया कि लोग काम के लिए जाते हैं, साइट सीइंग जैसे मतलब घूमने जा रहे हैं लोग, वेस्टर्न घाट्स वाला जो रेलवे ट्रैक है तो उधर लोग जाते हैं घूमने, ठीक है। पिलग्रिमेज की अगर बात करें, पिलग्रिमेज मतलब तीर्थ यात्रा पे जाते हैं। Transportation of goods over long distance, लंबे डिस्टेंस पे गुड्स को ट्रांसपोर्ट करना है, ठीक है। आ, तो इस सेंस में आपको क्या देखने को मिल रहा है, मल्टीपल यूजेस हैं, ठीक है, मल्टीपल यूजेस है रेलवेज के। Railways played a very great integrating force for economy, accelerate the development of the industry and agriculture. Point समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोडक्शन एग्रीकल्चर में भी खूब होता है, प्रोडक्शन इंडस्ट्रीज में भी खूब होता है। अब आगे मतलब पीछे एक चैप्टर में आपने पढ़ा भी है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज वाले चैप्टर में, क्या कि agriculture and industries goes hand in hand, दोनों एक दूसरे के साथ जाती है एग्रीकल्चर इंडस्ट्री। तो कैसे साथ में जाती है? क्योंकि एग्रीकल्चर इंडस्ट्री को सपोर्ट कर रहा है, इंडस्ट्री एग्रीकल्चर को सपोर्ट कर रही है। तो अब क्या हो रहा है ना कि इन दोनों ही सेक्टर्स के डेवलपमेंट में रेलवेज एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। एज if कि अगर रेलवेज नहीं होती तो सामान का कैसे इधर से उधर आदान प्रदान होता, ठीक है। तो उस सेंस में क्या हो गया कि ग्रेट इंटीग्रेटिंग फोर्स की तरह काम किया जा रहा है यहाँ पे रेलवेज के द्वारा, ठीक है। Indian railway is largest public sector undertaking in the country.
पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग मतलब क्या है? इकोनॉमिक्स में पढ़ा आपने, पब्लिक और प्राइवेट दो सेक्टर्स होते हैं। पब्लिक सेक्टर मतलब कि वो सेक्टर जो सरकार के द्वारा ओन किया जाता हो, तो सरकार के द्वारा बहुत कुछ ओन किया जाता है, फैक्ट्रीज भी चल रही है, जैसे आ, सरकार के द्वारा हमने क्या पढ़ा है कि कोल अथॉरिटी ऑफ इंडिया वगैरह, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया भी है। तो बहुत सारे गवर्नमेंट के मतलब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स है। पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग मतलब कि गवर्नमेंट के वेंचर्स हैं। लेकिन जो गवर्नमेंट का सबसे बड़ा वेंचर है, ठीक है, लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जो है कंट्री में, वो कौन सा है? वो है रेलवेज, इंडियन रेलवेज, ठीक है। तो गवर्नमेंट की सबसे बड़ी दुकान जो है वो कौन सी है? रेलवेज है। समझ में आया? फाइन। अब रेलवेज से जुड़े हुए कुछ फैक्ट अगर देखें तो भारत में पहली बार रेलवेज कब चली थी? तो the first train from was started from Mumbai to Thane, ठीक है, 34 किलोमीटर चली थी और बहुत समय लगाया था। आज के जैसे नहीं कि 34 किलोमीटर तो आजकल क्या है 10 मिनट में कवर कर देती है, लेकिन उस समय समय लगा था। तो फर्स्ट ट्रेन जो चली थी मुंबई से थाने चली थी, ठीक है, मुंबई से थाने चली थी 1853 में। फिर उसके बाद में धीरे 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 100 सालों के अंदर जैसे 1953 आते आते तो रेलवेज का बहुत डेंस नेटवर्क बन गया था हमारे देश में, ठीक है। फिर आता है Indian railways reorganised into 16 zones, और ये एनसीईआरटी पता नहीं अपडेट कब करेगी, ये 16 जोन से भी कई ज्यादा जोन हो गए, शायद 19 या 20 जोन हो गए, ठीक है। तो अलग अलग जोन में जैसे central railways, central western railways, central eastern railways, northern railways, southern railways, ठीक है, कोंकण जोन जो हो गया था अभी लेटेस्ट है, तो ऐसे बहुत सारे जोन्स में अलग अलग डिवाइडेड है, ठीक है। ये हो गई रेलवेज की basic information. Railways as a means of transportation, land transportation का पार्ट है। अब अगर आगे बढ़े हम यहां से, तो हमें आगे बढ़ने पे क्या मिलता है पता है? हमें ये पता चलता है कि रेलवेज जो है तो अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है बहुत ज्यादा। कैसे अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है? तो the distribution pattern is influenced by physiographic, economic and administrative factor. तो अलग अलग physiographic, economic and administrative factors के तहत रेलवेज आपको कहीं पे डेंसली नेटवर्क्ड मिलेगी, कहीं पे रेलवेज उतना डेंस नेटवर्क नहीं है, ठीक है। तो नदर्न प्लेन्स की अगर हम बात करें जैसे, ठीक है, नदर्न प्लेन्स की अगर हम बात करें तो plain area and high population, northern plains मतलब कि कंट्री का ये वाला हिस्सा जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार, ठीक है, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, तो ये एरिया वो एरिया जहां पे पॉपुलेशन बहुत है और प्लेन एरिया है, तो रेलवे ट्रैक्स को ले डाउन करना बहुत आसान है, ठीक है। तो यहां पे डिस्ट्रीब्यूशन कैसा रहेगा रेलवेज का? Therefore there is increase in the railways, ठीक है, यहां पे रेलवेज का नेटवर्क बहुत डेंस है। बस एकमात्र चैलेंज जो यहां फेस करना पड़ता है वो चैलेंज क्या है? वो चैलेंज ये है कि नदियां बहुत सारी है इस क्षेत्र में, तो इस क्षेत्र में नदियां बहुत सारी, तो ऐसा नहीं कि डुबकी लगा के निकल जाएगी ट्रेन, आपको बहुत सारे ब्रिजेस बनाना पड़ेंगे, ठीक है। But large number of river require construction of bridges.
अब देखो ये जो नोट्स है ना, कुछ बच्चे बोलते हैं सर आपके नोट्स इतने बड़े हो जाते हैं, वीडियो इतने बड़े हो जाते हैं, तो वन शॉट में मैंने वही ट्राई किया कि क्रिस्प रखिए चीजें ताकि आप रिवाइज भी करो तो फटाफट रिवाइज कर लो, 8-10 स्लाइड में पूरा चैप्टर हो जाता है, ठीक है। तो ये हो गया नदर्न प्लेन्स। नदर्न प्लेन्स के बाद में पेनिनसुला रीजन आ जाओ, ठीक है। तो आपने कंट्री के नदर्न प्लेन्स में रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा देखा, डेंस नेटवर्क है, बस ओनली चैलेंज इज कि there are large number of rivers which require, requires construction of bridges, ठीक है। उसके बाद आ जाओ ये पेनिनसुला रीजन, ठीक है, ये पेनिनसुला रीजन है भाई साहब। पेनिनसुला रीजन में क्या हो रहा है, पेनिनसुला रीजन में जैसे अगर आप देखोगे ना तो पेनिनसुला रीजन में आपको क्या देखने को मिल जाएगा, आ, पेन चलना क्यों बंद हो गया हमारा, ठीक है। तो पेनिनसुला रीजन में आपको देखने को मिल जाएगा इस क्षेत्र में कि यहाँ पे रेलवेज किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है, क्योंकि ये हिली एरियाज है, बीच बीच में ट्रैक्स हैं, बीच बीच में छोटे छोटे माउंटेन्स हैं, ये सारा सब कुछ है। तो इस हिली एरिया में आपको अगर रेलवे ट्रैक निकालना है ना तो वो रेलवे ट्रैक सिर्फ और सिर्फ कहां से निकल सकता है, पासेस से निकल सकता है, ठीक है, पासेस से निकल सकता है, माउंटेन्स के बीच में गैप्स जो होगी वहां से टनल बना के निकल सकता है, ठीक है। तो tracks are to be laid from the gaps and tunnels, gaps और टनल्स से ट्रैक निकालना पड़ती है, तब आपको क्या देखने को मिलता है, तब आपको देखने को मिलता है कि आप पेनिनसुला रीजन में, अ, रेलवेज ले, ले जा पाओगे। तो पेनिनसुला रीजन में रेलवेज का एक मिक्सचर देखने को मिलेगा, जैसे वेस्टर्न घाट वगैरह में है, सेंट्रल एरिया जो है तो सेंट्रल एरिया में आपको क्या देखने को मिल जाएगा कि स्वाम्पी एरिया है, फॉरेस्टेड नहीं, स्वाम्पी नहीं, फॉरेस्टेड ट्रैक्स हैं, तो उन फॉरेस्टेड ट्रैक्स में सेंट्रल, अ, एरिया जो है तो वहां पे रेलवे ट्रैक निकालना डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। अभी हम पढ़ेंगे कि रेलवेज में कहीं कहीं डिफिकल्टीज है, कुछ कुछ रीजन में रेलवेज नहीं निकल पाती है। अगला, अगला फिजियोग्राफिक डिवीजन जैसे अगर आप देखोगे तो वो है हि-, हिमालयन माउंटेन्स। हिमालयन माउंटेन्स के अगर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें ना तो देखो सिंपल सी चीज है कि नदर्न प्लेन्स और peninsula region, northern plains favourable है, peninsula region okay okay type से। अब वैसा ही उतना ही अगर आप देखोगे तो फिजियोग्राफिकली और इकोनॉमिकली हिमालयन माउंटेन वाले रीजन में रेलवे ट्रैक को ले डाउन करना डिफिकल्ट है। क्यों डिफिकल्ट है भाई साहब? क्योंकि unfavourable for railway construction due to high relief, sparse population and lack of economic opportunities. तो एक तो फिजियोग्राफिक रीजन भी हो गया। फिजियोग्राफिक मतलब क्या है कि, अ, जैसे फिजिकल Geography के हिसाब से देखोगे तो प्लेन एरिया नहीं है, पहाड़ वगैरह बहुत ज्यादा है, तो रेलवे ट्रैक ले डाउन, ले डाउन करना ही बड़ा डिफिकल्ट है, ठीक है। और इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज भी नहीं है। नदर्न प्लेन्स में तो इंडस्ट्रीज भी है, लोग भी हैं, सवारी भी बैठेगी, सामान भी जाएगा। यहाँ ना तो सवारी है ना सामान है, यति मिलेंगे बहुत सारे, ठीक है। तो उस कारण से क्या है, उस कारण से जैसे अगर आप देखोगे तो, आ, उस कारण से आपको देखने को मिलेगा कि हिमालयन माउंटेन्स में इट इज वेरी डिफिकल्ट, ठीक है। हिमालयन माउंटेन्स में it is very difficult to lay down the railway tracks. इसी कारण से हिमालयन माउंटेन रीजन में डिस्ट्रीब्यूशन जो है ना रेलवेज का वो उतना डेंस नहीं है, उतना एफिशिएंट नहीं है, डेंस नहीं, उतना एफिशिएंट नहीं है। फाइन, चलो, therefore low development of railways. ये तो हो गया, हमने रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन देख लिया। State Boards वाले बच्चे ध्यान रखना, आपके अगर स्टेट में ये चैप्टर आ रहा है आपके स्टेट बोर्ड में, तो आपको ये क्वेश्चंस के टाइप भी एक एक स्लाइड पे एक क्वेश्चन है। Distribution pattern of railways, how the railways are, how the distribution of railways is influenced by physiographic, economic and administrative factor. तो आप ये तीन एग्जांपल्स के साथ लिख सकते हैं। अगली चीज, अगली चीज जैसे देखिए हम क्या, तो चैलेंजेस फेस्ड बाय रेलवेज की अगर बात करें तो रेलवेज के सामने क्या चैलेंज है कि सबसे पहले तो वही कि डिस्ट्रीब्यूटेड अनइवनली है। It is difficult to lay railway lines in areas such as, जैसे कुछ कुछ एरियाज में रेलवे ट्रैक को ले डाउन करना ही बड़ा डिफिकल्ट है। For example sandy plains of Rajasthan, ठीक है, swamps of Gujarat, forested tracts of Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Orissa and Jharkhand. तो ये वो क्षेत्र, एक और क्षेत्र आ जाएगा, stretches of Sahyadri could be crossed only through gaps and passes. अब मैं आपको समझाता हूं, जैसे क्या हो रहा है ना कि कुछ एरिया ऐसा है कंट्री का जहां पे रेलवे नेटवर्क का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत कम है। कारण, कारण आपको खुद समझ में आएगा कि जैसे सैंडी प्लेन्स ऑफ राजस्थान हो गए, तो राजस्थान में रेतीली जगह जो ट्रैक धस जाएंगे, सैंड ड्यून्स दबा देंगे, ठीक है, तो दिक्कत है। स्वैम्प्स ऑफ गुजरात, वही दलदल वाली जमीन है, दब जाएंगे ट्रैक। फॉरेस्टेड ट्रैक जहां जंगल है बहुत ज्यादा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, तो उत, उतने पेड़ काटना पड़ेंगे, वाइल्ड लाइफ डिस्टर्ब होगा, वेजिटेशन डिस्टर्ब होगा। Stretches of Sahyadri could be crossed only through gaps and passes, ठीक है। और फिर जो सह्याद्री मतलब वेस्टर्न घाट जो है, तो वेस्टर्न घाट कंटिन्यूज है, तो इसमें अगर आपको इस तरफ से इस तरफ जाना तो जो गैप रहेंगे, जो पासेज रहेंगे, सिर्फ वहीं से ट्रैक निकल सकता है। पाल घाट, भोर घाट, इस तरह से घाट होते ना, उन घाटों से ही निकलेगा आपका ट्रैक। तो दीज आर दी रीजंस, ठीक है, दीज आर दी रीजंस कि इन एरियाज में रेलवेज को ले डाउन करना बड़ा डिफिकल्ट है। Similarly there are some challenges also, challenges like many passengers travel without ticket, बिना टिकट के लोग घूम रहे हैं, रेलवेज को बहुत नुकसान होता है, बिना टिकट के जहां जगह मिलेगी वहां चढ़ जाएंगे, ठीक है, रेलवेज को बहुत नुकसान होता है। Theft and managing railway property still continues, ठीक है, क्या हो रहा है कि सामान बहुत चोरी होता है, ट्रैक चुरा ले जाते हैं लोग, ठीक है, लोहे का सामान लोहा बेच देंगे। तो मतलब ये अच्छी बात है कि क्या है कि कुछ कुछ इंपॉर्टेंट सामान जो रहता है उनको बांध के रखा जाता है रेलवेज में, if you know you know, ठीक है, ताकि वो चोरी होने से बच जाए। तो theft and managing railway properties still challenge, ठीक है, तो ये एक बड़ा समस्या है। अननेसेसरी चेन पुलिंग, ठीक है, चेन पुलिंग, चप्पल गिर गई भैया हमारी ट्रेन की चेन खींच देते हैं। अब इतने सारे ट्रेन में जो लोग बैठे हैं उनका सबका क्या हो गया, समय तो व्यर्थ गया ना, ट्रेन डिले चल रही है ना, तो अननेसेसरी चेन पुलिंग हो रही है, वो भी एक प्रॉब्लम क्रिएट करती है, ठीक है, unnecessary chain pulling also creates one of the problem. Fine, तो I hope you got it. अब आपको ये बेहतर तरीके से समझ में आया कि railway as a means of transport क्या है, कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, क्या चैलेंजेस फेस करती है। सिंपल, सीधा, सटीक। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं किस चीज पे, पाइपलाइंस पे। पाइपलाइंस भी एक इंपॉर्टेंट मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट है और वो लैंड ट्रांसपोर्ट में आता है। अब आप ये जरूर सोच रहे होंगे सर मैं तो कभी पाइपलाइन में बैठ के नहीं गया, तो बिठा देंगे तुम्हें किसी दिन। बाकी केस क्या है यहाँ पे, pipelines as a means of transport समझोगे ना, तो for transporting goods specifically, people जो है लोगों को इधर से नहीं ऐसा डालो, इधर से डालो, उधर से निकालो, तो लोग तो कम ट्रैवल करते हैं पाइपलाइन से, इनफैक्ट कम क्या करते हैं, करते ही नहीं है, लेकिन सामान जो है पाइपलाइन से बहुत ज्यादा ट्रांसपोर्ट होता है। जैसे for transporting crude oil, petroleum, natural gas, water, ठीक है। इनफैक्ट सॉलिड जो होता है ना, सॉलिड को भी पाइपलाइन से पहुंचाया जा सकता है। ऐसा कैसे हो जाता है? तो स्लरी बनाई जाती है, जब स्लरी इन व्हाट सेंस कि सॉलिड को अगर लिक्विड के साथ मिक्स कर दिया जाए, ठीक है। तो अब जैसे मान लो कोल के ओ, वो कोल नहीं, आयरन के ओर है, आयरन ओर है, उस आयरन ओर को एक पाइपलाइन के अंदर डाल दिया और पानी के साथ बहा दिया, तो आयरन ओर भी बह जाएगा, पानी भी बह जाएगा, ठीक है। तो solid can be transported when converted into slurry, ठीक है। तो स्लरी यानी वही कि सेमी लिक्विड बना देना। अब पाइपलाइन के साथ में क्या है ना, पाइपलाइन देखो कोई लॉसेज नहीं है उसमें, इधर से जितना डालोगे उधर उतना ही निकालोगे, डिलेज भी नहीं कि बीच में ट्रैफिक लग रहा है, ट्रक पलट रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ना डिले होता है, ना ट्रांसशिपमेंट लॉसेज होते हैं, फाइन। कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन भी कम होता है पाइपलाइन का। बस द ओनली केस इज कि इनिशियल कॉस्ट इज हाई। जब उसको पूरा नेटवर्क बिछाया जाता है ना पाइपलाइन का, तो वो इनिशियल कॉस्ट ऑफ एस्टैब्लिशमेंट जो है वो बहुत हाई होता है, and subsequent cost of using is very minimal, ठीक है। तो कम खर्च में भी वो चल जाता है काम, subsequent cost of using is very minimal. समझ में आया? तो ये हो गया क्या, पाइपलाइंस का केस। अब पाइपलाइन के केस के बाद में अगर जैसे आप देखोगे तो पाइपलाइन का केस समझ में आ गया। पाइपलाइन सिंपल लैंड ट्रांसपोर्टेशन का एक टाइप हो गया जिसमें आपको समझ में आ रहा है कि pipeline crude oil, petroleum, natural gas, इन सारी चीजों को ट्रांसपोर्ट करने के लिए यूज होता है। उसके प्लस अगर देखोगे तो कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन कम है, सस्ता है, ठीक है, नो ट्रांसशिपमेंट लॉसेस, डिलेज वगैरह कुछ नहीं होता है। बस डिसएडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज ये है कि इनिशियल कॉस्ट ऑफ एस्टैब्लिशमेंट जो है वो हाई है उसका, ठीक है। Three important networks of pipeline, तीन इंपॉर्टेंट नेटवर्क जो है पाइपलाइन के वो कौन कौन से हैं? अपर आसाम टू कानपुर, आ जाओ मैं जरा तुम्हें इधर दिखा देता हूँ। हाँ, जैसे अगर आप देखोगे तो इधर अपर आसाम में दिग्बोई ऑयल फील्ड वगैरह जो है, तो अपर आसाम से कानपुर तक का एक नेटवर्क है। दूसरा है सलैया इन गुजरात टू जालंधर इन पंजाब, ठीक है। अब ये सलैया इन गुजरात जो है, तो सलैया इन गुजरात से जालंधर इन पंजाब तक है, ठीक है। तो ये वाया दिल्ली, सोनीपत और इधर सब दूर से होता हुआ जाता है ये वाला पाइपलाइन नेटवर्क। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट जो है तो वो क्या है, हजीरा इन गुजरात टू उत्तर प्रदेश, जो जगदीशपुर और एचवीजे पाइपलाइन जो है, आपने मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज में भी इसको पढ़ा है, ठीक है। तो ये तीन नेटवर्क है, बहुत ज्यादा लोड नहीं लेना है। पाइपलाइन के नेटवर्क रियली पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी अगर मतलब आपका किस्मत बहुत खराब है अगर मान लो इस बैच का, और ये क्वेश्चन आ गया तो आपको पता है तीन नेटवर्क कहां कहां है। एक अपर आसाम से कानपुर, दूसरा सलैया गुजरात से जलंधर पंजाब तक, और तीसरा हजीरा इन गुजरात से जगदीशपुर इन उत्तर प्रदेश तक, ठीक है, एचवीजे पाइपलाइन। तो ये हो गया आपका पाइपलाइन, टन टना टन, ठीक है। तो अब पाइपलाइन के बाद में आप जैसे यहां पे रुकोगे दो मिनट के लिए, थक गए ना, तो रुको, मुस्कुराओ। अब रुकने के बाद आप देखोगे कि लैंड ट्रांसपोर्ट में क्या क्या हो गया भाई साहब। लैंड ट्रांसपोर्ट में जैसे अगर आप देखोगे तो लैंड ट्रांसपोर्ट में आपका हो गया रोडवेज, ठीक है, लैंड ट्रांसपोर्ट में हो गया आपका रेलवेज, ठीक है, लैंड ट्रांसपोर्ट में ही हो गया आपका पाइपलाइन, ठीक है, पाइपलाइन, लैंड ट्रांसपोर्टेशन स्वाहा। अब आ जाओ लैंड के बाद में क्या अगला, वाटर ट्रांसपोर्ट, ठीक है, लैंड के बाद में वाटर ट्रांसपोर्ट की बात करें। वाटर ट्रांसपोर्ट मतलब क्या है, पानी के रास्ते जो सफर होता है, पानी के रास्ते सफर क्या है, नाव से, जहाज से, ठीक है, तैर के नहीं, मतलब लैंड वाटर ट्रांसपोर्टेशन में जो वाटरवेज जो रहते हैं, ठीक है, तो वाटरवेज की बात की जाएगी। अब वाटरवेज में जैसे अगर आप देखोगे तो वाटरवेज में क्या है कि waterways plays a very important role in spreading Indian commerce and culture. और आज से नहीं, जैसे अगर आप देखोगे तो since ancient times, Chola empire के टाइम पीरियड से, इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम पीरियड से वाटर ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू कनेक्टिविटी रही है, ठीक है। तो डिस्टेंट लैंड जो है, जो जमीन एक दूसरे से बहुत दूर है, वो जमीन आपस में कैसे जुड़ेगी, ऑस्ट्रेलिया कैसे जाओगे, तो या तो एयरवेज, एयरवेज थोड़ा लेट डेवलप हुआ, उसके पहले ऑस्ट्रेलिया कैसे जाते थे, तो वाटरवेज के थ्रू, ठीक है। वाटरवेज जो है तो उस उस सेंस में वाटरवेज जो है तो बहुत इंपॉर्टेंट रहे, ठीक है। Waterways, waterways played a very important role in spreading Indian commerce and culture, ठीक है, since time immemorial. Indian seamens have a very seafaring history, मतलब समुद्र के रास्ते को क्रिस क्रॉस करते हुए हमने बहुत सारे सी रूट्स डिस्कवर किए, सी कनेक्टिविटी डेवलप करी। क्लियर हुआ? वाटरवेज की अगर बात की जाती है ना, तो वाटरवेज को चीपेस्ट मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट कहा जाता है in terms of volume of goods. Volume of goods मतलब कि सामान जो है ना एक जगह से दूसरी जगह खरीदा बेचा जो जाता है तो उसको ले जाना पड़ता है। अब लैंड ट्रांसपोर्टेशन पे आप उतना ही ले जा पाओगे जितना आपके ट्रक में भर सकते हो आप। एयरवेज के थ्रू ज्यादा ले जा नहीं सकते हो क्योंकि लेके उड़ना बहुत सारा सामान इज नॉट पॉसिबल और एक्सपेंसिव भी होता है, ठीक है। अब बात आ रही है बल्क में सामान कैसे ले जाएं, तो समुद्र में कभी पानी, मतलब समुद्र के जहाज देखें कभी, समुद्र के जहाज ऐसे होते हैं कि वो एक एक कॉलोनी पूरी की पूरी बसा ले, इतने बड़े बड़े होते हैं, कॉलोनी बसा ले, एक शहर बसा ले, इतने बड़े इतने बड़े बड़े जहाज होते हैं। तो अब इतने बड़े जब जहाज है पानी के जहाज, तो इन पानी के जहाज में कितना सारा सामान जा सकता होगा, ठीक है, कितना सारा सामान जा सकता होगा। तो इसलिए क्या होता है कि इतना सारा सामान एक साथ ले जाया जा सकता है, तो क्या हो रहा है, इतना सारा सामान जब एक साथ ले जा सकता है तो वो सस्ता पड़ जाता है। तो वाटरवेज are considered as the cheapest means of transport, ठीक है। वाटरवेज जो है तो cheapest means of transport consider किया जाता है इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम, ठीक है। फ्यूल एफिशिएंट होता है, एनवायरमेंट फ्रेंडली होता है वाटरवेज। फ्यूल एफिशिएंट है, जैसे आप देखेंगे तो पानी के बहाव के साथ में चले जा रहा है, एनवायरमेंट फ्रेंडली है, ज्यादा पोल्यूशन नहीं होता है, ठीक। ये वाटरवेज के एडवांटेज हो गए। अब यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी है, आगे वाला जो पार्ट बताऊंगा उस पर भी, और यहां भी ध्यान देना क्या कि वाटरवेज जो है ना, तो वाटरवेज के जैसे हमने देखा national highway super golden quadrilateral super highways, national highways, state highways, तो वैसे ही वाटरवेज के भी क्या है, नेशनल वाटरवेज है। इनफैक्ट नेशनल वाटरवेज आप बहुत सारे हैं, लेकिन जो पुरानी एनसीईआरटी है तो उसमें आपको पांच नेशनल वाटरवेज के बारे में बताया गया है। पहला आता है national waterway number one, Allahabad to Haldia. अब इसमें भी आपको ध्यान रखना है ओरिजिन पॉइंट मतलब पॉइंट ऑफ कनेक्शन, वही मेरी प्यारी बिंदु, तो दो बिंदु कहां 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 जोड़ रहा है, ठीक है। और दूसरा क्या है, नदी, कौन सी नदी के ऊपर है वाटरवे, ठीक है। तो नेशनल वाटरवे नंबर वन जो है, नेशनल वाटरवे नंबर वन जो है आपका कहां पे है, गंगा रिवर पे, ये गंगा रिवर है, ठीक है। नेशनल वाला वाटरवे नंबर वन जो है इलाहाबाद टू हल्दिया, तो इलाहाबाद से लगा के, ठीक है, इलाहाबाद से लगा के, इलाहाबाद से लगा के हल्दिया तक, हल्दिया वेस्ट बंगाल, ठीक है। इलाहाबाद टू हल्दिया आपको जैसे देखोगे तो ये गंगा रिवर के ऊपर नेशनल वाटरवे नंबर, नेशनल, ठीक है, नेशनल वाटरवे नंबर वन हो गया। मैप पे ये नहीं पूछा जाएगा, मैप पे क्या पूछा जाएगा वो बताऊंगा मैं आपको। मैप पे ये पोर्ट्स पूछे जाएंगे, अभी लगाएंगे अपन इनको, है ना। तो लेकिन ये मैं आपको बता रहा हूं कि नेशनल वाटरवे नंबर वन किधर है, कभी जाओ तो पहचान लेना। नेशनल वाटरवे नंबर वन हो गया, सोलह सौ बीस किलोमीटर का स्ट्रेच है गंगा नदी के ऊपर, जिसमें आ, कह सकते हैं बोट्स, मैकेनाइज्ड वेसल्स ये सब चलते हैं, ठीक। और ये सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में मदद करता है। दूसरा आता है national waterway number two. National waterway number two जो है तो सादिया टू दुबरी, ठीक है, सादिया आसाम में, अपर रीचेज ऑफ आसाम से दुबरी भी आसाम में नीचे तक, तो सादिया टू दुबरी ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर का ये स्ट्रेच है, ठीक है, आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर का स्ट्रेच है, ठीक है। सादिया टू डुबरी ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर आपको नेशनल वाटरवे नंबर टू मिल गया, ठीक है, नेशनल वाटरवे नंबर टू हो गया। Third national waterway number three, national waterway number three जो है तो वेस्ट कोस्ट कैनाल केरला में, ठीक है, दो सौ पांच किलोमीटर का है, कोट्टापुरम कोल्लम उद्योग मंडलम एंड चंपकारा कैनल्स, ठीक है। तो ये जो कह सकते हैं नेशनल वाटरवे नंबर थ्री है, चल जा रेड कलर में क्यों नहीं चल रहा है, गिरगिट जैसा काम करता है पेन, ठीक है। तो नेशनल वाटरवे नंबर थ्री जो है तो केरला में है, ठीक है। केरला में कहां पे आपको देखने को मिल रहा है तो वेस्ट कोस्ट कैनाल वाला जो पूरा क्षेत्र है कि वेस्टर्न कोस्ट पे जो कैनाल सिस्टम है पूरा, ठीक है, केरला में दो सौ पांच किलोमीटर के स्ट्रेच में नेशनल वाटरवे नंबर थ्री है। पॉइंट ऑफ कनेक्शंस क्या है, कोट्टापुरम कोल्लम उद्योग मंडल चंपकारा कैनल्स, ठीक है। ये हो गया आपका नेशनल वाटरवे नंबर थ्री।
नेशनल वाटरवे नंबर फोर जो है तो वही ईस्ट पे आ जाएगा, stretches of Godavari and Krishna, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे अगर आप देखोगे उड़ीसा में ये रिवर है, सॉरी एक सेकंड ना, stretches of Godavari and Krishna आ रहा है, तो ये नीचे वाला जो होगा, ठीक है, गोदावरी कृष्णा, गोदावरी जो है तो टू बी मोर प्रिसाइज यहाँ से निकलती है, ये गोदावरी हो गई, ठीक है, ये ये आपकी हो गई कृष्णा, ठीक है। तो गोदावरी कृष्णा रिवर जो है, ठीक है, गोदावरी और कृष्णा रिवर जो है, तो उनके स्ट्रेचेस पे कनेक्टिविटी डेवलप करता है नेशनल वाटरवे नंबर फोर, ठीक है, नेशनल वाटरवे नंबर फोर ऐसा गोदावरी कृष्णा पे है, ठीक है। और नेशनल वाटरवे नंबर फाइव जो वो ईस्ट कोस्ट कैनाल आ जाएगा, ठीक है। तो रिवर जो है आपकी ब्राह्मणी और महानदी डेल्टा जो है, ठीक है, रिवर महानदी यहाँ है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको नेशनल वाटरवे नंबर फाइव देखने को मिल जाएगा, जिसे ईस्ट कोस्ट कैनाल भी कहा जाता है। West coast canal waterway number three हो गया, ठीक। अब आपसे वाटरवेज ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जा सकता है, वाटरवे नंबर वन जो है किन दो पॉइंट्स को कनेक्ट करता है, ठीक है, सादिया टू डुबरी कनेक्ट करता हुआ वाटरवे नंबर कौन सा है, इस तरह से अगर सवाल आएगा तो बी प्रिपेयर्ड फॉर that, ठीक है। ये हो गया वाटरवेज का बेसिक इंट्रोडक्शन और नेशनल वाटरवेज की कहानी। अब अगर हम आगे बढ़े तो क्या है, मेजर सी पोर्ट्स पूछे जाते हैं, और ये मेजर सी पोर्ट्स एग्जाम में मैप के हिसाब से बोर्ड एग्जाम जो है cbse बोर्ड वाले उनको भी आने वाला है, ठीक है। तो मेजर सी पोर्ट्स की अगर बात करें, देखो शुरू करते हैं अपन कहां से, कि जहां आपका समुद्र का तट चालू होगा ना, यहीं यही सी पोर्ट यहां थोड़ी ना आएगा, यहां तो एयरपोर्ट आएगा, समझ गए, क्योंकि लैंड है, सी पोर्ट तो वहीं रहेगा ना जहां पानी होगा। तो जहां से पानी चालू हो रहा है गुजरात से, और कहां तक पानी है आपका, तो ये गुजरात से लगा के पानी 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 अंकल जी पानी पानी, और कहां तक, केरला तक, ठीक है, ओ सॉरी वेस्ट बंगाल तक, केरला इधर नीचे हो गया, वेस्ट बंगाल तक। तो ये इतनी कोस्ट लाइन है हमारी 7516.6 किलोमीटर की अप्रोक्सीमेटली। इतनी बड़ी कोस्ट लाइन पे कितने मेजर पोर्ट्स हैं, क्योंकि पोर्ट्स तो छोटे छोटे, अब मैंने ही क्या करा, दो खुटी गाड़ के एक नाव पार्क कर दी, बोल दिया ये अपन ने पोर्ट बना लिया। तो मेजर पोर्ट जो है तो अराउंड 12 मेजर पोर्ट्स हैं और 200 से ज्यादा नॉन नोटिफाइड छोटे छोटे पोर्ट्स हैं, ठीक है, उनकी गिनती नहीं कर रहे अपन। तो 12 मेजर पोर्ट्स जो है वो आपको ध्यान रखना है। शुरू करते हैं कांडला से, ठीक है। तो कांडला जो है तो ये गुजरात में है, कांडला, ठीक है, गुजरात में है। और यही कांडला के बाजू में अपना एक कभी अपना हुआ करता था, ठीक है, पाकिस्तान। तो ये जो है तो इसमें क्या है, कराची पोर्ट है। जब पार्टीशन हुआ तो कराची पोर्ट चले गया उनके हिस्से में। अब अपन अपन इतना पूरा अपना ट्रैफिक नॉर्थ इंडिया का कौन मैनेज करेगा, तो उसके लिए कांडला पोर्ट बनाया गया, कांडला पोर्ट एक, ठीक है। मुंबई पोर्ट, कांडला पोर्ट से नीचे उतर के आओगे तो ये आपको छत्रपति छत्रपति शिवाजी जो है, मतलब महारा, महाराजा छत्रपति शिवाजी जो है, ठीक है, तो उनके नाम पे आपको क्या देखने को मिल जाएगा, मुंबई पोर्ट देखने को मिल जाएगा। इनफैक्ट मुंबई पोर्ट जो है तो मुंबई पोर्ट के बाजू में एक जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भी बनाया गया है ताकि प्रेशर को डीकंजेस्ट किया जा सके, ठीक है। तो अब आप जैसे देखेंगे कि आ, क्या देखने को मिल रहा है आपको कि दूसरा पोर्ट जो गया मुंबई पोर्ट हो गया। Mumbai port is the biggest port in our country. इतना बड़ा है कि मुंबई पोर्ट को रिलीव करने के लिए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बनाना पड़ा और मुंबई पोर्ट के ट्रैफिक को कांडला पोर्ट पे भी डाइवर्ट करना पड़ता, उसके बावजूद भी इतना ट्रैफिक रहता है मुंबई पोर्ट, समझ गए। तो ये मुंबई पोर्ट हो गया बिगेस्ट पोर्ट। मुंबई पोर्ट के जस्ट नीचे उसको डीकंजेस्ट करने के लिए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बनाया गया। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट से और नीचे आओगे आप तो ये आपकी बुक का मैप है, और हाँ तो इसको मैप को जरूर देखना क्योंकि यही मैप आपके एग्जाम में आना है। cbse बोर्ड वालों को बता रहा हूं मैं, और स्टेट बोर्ड वाले बच्चे भी ध्यान रखना कि मैप से सारी चीजें आ जाती है। और ये जो एक एक पोर्ट है तो इनकी विशेषताएं भी कुछ कुछ है, जैसे जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू पोर्ट जो है तो डीकंजेस्ट करने के लिए बनाया मुंबई पोर्ट को, ठीक है। फिर आता है मार्मागांव पोर्ट। मार्मागांव पोर्ट गोवा में है, ठीक है। मार्मागांव पोर्ट जो है तो major iron ore exporting port है कि उस पोर्ट से क्या किया जाता है, सारा आयरन ओर जो है ना, जैसे ये जो आयरन ओर बेल्ट है, यहां से आयरन ओर बेल्ट से एक्सपोर्ट कर दिया जाता है। अगला पोर्ट आता है new Mangalore port. New Mangalore port कहां पे है? न्यू मैंगलोर पोर्ट ये कर्नाटका में। न्यू मैंगलोर पोर्ट के बाजू में अगर आपने ध्यान हो मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज वाले चैप्टर में पढ़ा था, कुद्रेमुख माइंस है, तो वो कुद्रेमुख माइंस से सामान जो रहता है ना, तो वो पाइपलाइन के थ्रू स्लरी बना के न्यू मैंगलोर पोर्ट पहुंचाया जाता है, और न्यू मैंगलोर पोर्ट से सामान को बाहर, ठीक है, देश के बाहर वाया सी रूट, तो न्यू मैंगलोर पोर्ट हो गया। उसके नीचे जाओगे तो कोच्चि, ठीक है, कोच्चि जो ये पोर्ट है तो ये कहां पे, केरला में है कोच्चि, ये रहा कोच्चि, ठीक है। ये जो सी पोर्ट है तो ये एक्सट्रीम साउथ वेस्टर्न पोर्ट, ये वेस्टर्न हो गया, वेस्टर्न में साउथ आ गया, तो extreme south western port Kochi हो गया आपका, ठीक है। अब आ जाओ, अब ईस्टर्न साइड पे टप्पा खा लो। ईस्टर्न साइड पे जैसे देखोगे तो टूटीकोरिन, ठीक है। अब कंट्री का जो सदर्न मोस्ट पोर्ट देखा जाए, extreme southern most, eastern western नहीं पूछ रहे, साउथ में, सबसे साउथ में टूटीकोरिन बड़ा मेजर पोर्ट है, ठीक है, बड़ा मेजर पोर्ट है। टूटीकोरिन पोर्ट जो है तो extreme south eastern, south eastern और एक्सट्रीम सदर्न पोर्ट जो है टूटीकोरिन हो जाएगा। उससे ऊपर जाओगे तो Chennai, Chennai second largest port है, ठीक है। और ये क्या है, ओल्डेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट की कैटेगरी में भी आता है। आर्टिफिशियल मतलब इसको बनाया गया था ब्रिटिशर्स ने। एक होते हैं नेचुरल पोर्ट्स की क्या है कि जैसे ये कोस्ट लाइन है, कोस्ट लाइन में ऐसे ऑलरेडी क्या है, कोस्ट लाइन के अंदर ऐसा अलग से कट बना हुआ है, तो इसको पोर्ट की तरह यूज किया जा सकता है। और कुछ कुछ क्या है, कुछ कुछ जैसे कोस्ट लाइन ऐसी एकदम सीधी कोस्ट लाइन है, तो सीधी कोस्ट लाइन में आपने फिर बनाया इस तरह से पोर्ट, ठीक है, ऐसा डॉक यार्ड जैसे चीजें बनाई है, तो वो आ, वो क्या होते हैं, वो आर्टिफिशियल पोर्ट कहलाते हैं, ठीक है। तो चेन्नई ओल्डेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट हो गया, चेन्नई सेकेंड लार्जेस्ट पोर्ट भी है। और फिर उसके ऊपर जाओगे विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम जो है तो आंध्र प्रदेश में है। विशाखापट्टनम की विशेषता क्या है पता है कि विशाखापट्टनम जो है तो लैंडलॉक्ड पोर्ट है, मतलब कि ये अगर समुद्र है, ये समुद्र है तो समुद्र के एकदम ये तट पे नहीं बनाया, इसको थोड़ा अंदर बनाया है, तो ऐसा रास्ता बना के अंदर की तरफ पोर्ट बनाया है ताकि क्या हो, समुद्र की वेव्स वगैरह जो आए ना, हाई टाइड्स वगैरह, तो उससे बचाया जा सके, ठीक है। तो विशाखापट्टनम क्या है, deepest landlocked and well protected port हो गया विशाखापट्टनम, ये हो गया आपका। विशाखापट्टनम के ऊपर जाओगे पैराद्वीप, पैराद्वीप पोर्ट ये उड़ीसा में है, और पैराद्वीप के ऊपर जाओगे तो आपको मिलेगा कोलकाता पोर्ट, ठीक है। अब कोलकाता पोर्ट जो है ना तो इनलैंड रिवराइन पोर्ट है, मतलब हाथ पैर में दम नहीं और हम किसी से कम नहीं, उस टाइप की स्थिति है किसके साथ में, कोलकाता पोर्ट के साथ में, कि कोलकाता पोर्ट पोर्ट बनने लायक था नहीं लेकिन उसको बनाया नहीं, मतलब कोलकाता पोर्ट पोर्ट नहीं था, नेचुरल पोर्ट, लेकिन उसको बनाया गया। कैसे, तो अगर मान लो कोई जमीन अंदर की तरफ है, ये इसको थोड़ा इधर बना दो व्हाइट, ठीक है, अगर कोई जमीन, फिर वो उधर चले गया, ठीक है, अगर कोई जमीन जैसे अगर आप देखोगे यहां पे अंदर की तरफ है, कोलकाता समुद्र के तट पे नहीं है, नदी है, ठीक है, हुगली रिवर जो है तो हुगली रिवर जाती है और हुगली रिवर जैसे रिवर, हुगली रिवर जो है तो हुगली रिवर जाके समुद्र में मिलती है, और यहां कोलकाता ये रेड कलर में सिचुएटेड है। तो अब क्या है कि लेकिन waterways cheapest means of transportation है, तो इस पानी के थ्रू समुद्र में तो पानी जा ही रहा है ना, तो पानी और समुद्र के थ्रू इस रास्ते को यूज किया जाएगा कोलकाता को समुद्र से जोड़ने के लिए, और कोलकाता में क्या किया जाएगा, पोर्ट बनाया जाएगा। तो ये रिवराइन पोर्ट है कि रिवर के थ्रू समुद्र तक जाया जा रहा है, ठीक है। तो हुगली रिवर जो है, हुगली रिवर का पानी जो है वो यूज किया जाता है to dredge the Kolkata port, और उससे कोलकाता पोर्ट को ऑपरेशनल पोर्ट बनाया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया Kolkata port, inland riverine port. अगला जैसे देखोगे तो आता है हल्दिया पोर्ट, और वही वाली बात है क्या कि कोलकाता पोर्ट था नहीं, बनाने की कोशिश की, सांसें फूल रही थी, तो उसको डीकंजेस्ट करने के लिए या फिर उसके सब्सिडरी की तरह कि उसको सपोर्ट कर दे, हल्दिया पोर्ट बनाया गया, ठीक है, to support the Kolkata port. तो these are the 12 major ports, will recall it again, ठीक है। कैसे रिकॉल करेंगे, देखो भाई साहब यहां से शुरू करते हैं अपन। तो कांडला पोर्ट हो गया, ठीक है, फिर हो गया मुंबई पोर्ट, फिर उसके नीचे जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, मार्मागांव, न्यू मैंगलोर, कोच्चि, टूटीकोरिन, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पैराद्वीप, कोलकाता और हल्दिया, सारे पोर्ट्स रिकॉल हो गए, ठीक है। तो ये आपका वाटरवेज क्या हुआ, वाटरवेज हुआ यहां पे कंप्लीट, स्वाहा। अब आते हैं land transportation check, water transportation check, landways मतलब लैंड ट्रांसपोर्टेशन हो गया, वाटरवेज हो गया। अब आ जाओ एयर, ठीक है, एयरवेज की बात करें, ठीक है, तो एयरवेज जो है, एयरवेज को समझना, ठीक है, एयरवेज का एडवांटेज क्या है कि airways can cover difficult terrain like airways के थ्रू जो मोस्ट डिफिकल्ट टेरेन्स हैं, मोस्ट डिफिकल्ट एरियाज हैं, उनको आप कवर कर सकते हो, ठीक है। Like high mountains, long oceanic stretches, dense forest, north eastern states, deserts, ठीक है। तो अब हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में कितना डेंस वेजिटेशन है, रोड से जाना बड़ा दिक्कत है, बारिश होती है, लैंडस्लाइड्स होते हैं, लेकिन आप एयरवेज के थ्रू क्या टप्पा मार के सीधे इधर से उधर, ठीक है, उधर से इधर, तो एयरवेज की मदद से आप डिफिकल्ट टेरेन्स तक को कवर कर सकते हैं। मतलब वो प्लेसेस विच आर वेरी, कह सकते हैं which are very hard to move inside, ठीक है, जहां अंदर तक पहुंचना बड़ा कठिन है, तो आप एयरवेज के थ्रू आसानी से जा सकते हैं, ठीक है। लंबे लंबे ओशियानिक स्ट्रेचेस हैं, समुद्र के रास्ते जाओगे समय लगेगा, हवा में उड़ के ऊपर से चले जाओगे, नीचे पानी पानी दिखेगा, ऊपर ऊपर तुम उड़ते उड़ते पहुंच जाओगे। डेजर्ट्स, जैसे सहारा डेजर्ट कितना बड़ा है, ठीक है, तो उस सहारा डेजर्ट को कवर करना, स्ट्रेच करना है पूरा, ठीक है, तो एयरवेज के थ्रू आसानी से हो सकता है, ठीक है। तो in this manner airways can cover difficult terrains, fine. फिर क्या है, air transport was nationalised in 1953। Air transport जो है, तो एयर ट्रांसपोर्ट को पहले सरकार ने अपने हाथ में ले लिया पूरा, बोल दिया प्राइवेट प्लेयर कोई नहीं होना। अब आज सरकार ने अपने हाथ में सब निकाल दिया, बोल दिया पूरा प्राइवेट प्लेयर संभालो। तो एयर ट्रांसपोर्ट जो है तो उसको नेशनलाइज किया था 1953 में, ठीक है। Now it is again privatised. आगे जैसे देखोगे तो एयर ट्रांसपोर्टेशन के लिए कुछ विशेषता क्या है कि जैसे पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं किसको, oil and natural gas corporation को ऑफशोर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो एयरवेज जो है तो वही कि डिफिकल्ट एरियाज में ऑपरेशंस में भी मदद करता है, फाइन। पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड जो है ध्यान रखना ऑफशोर सर्विसेज पहुंचाते हैं किसको, ओएनजीसी जो है oil and natural gas corporation को, ठीक है। एयर ट्रांसपोर्ट जो है तो you have to understand this, क्या होता है, मोस्ट एक्सपेंसिव, लग्जरियस और कंफर्टेबल मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट की कैटेगरी में आता है। अब उसी के साथ साथ में एक्सपेंसिव भी होता है, तो it is out of the reach of common people, ठीक है। यूजुअली एक आम इंसान जो है तो वो एयर ट्रांसपोर्ट के थ्रू जैसे अगर आप देख लोगे तो ट्रेवल नहीं करता है, ठीक है। तो यहां पे केस क्या बन रहा है, यहां पे केस ये बन रहा है कि but in north eastern states special provisions are made to extend the service to the common people, ठीक है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में क्या है, स्पेशल प्रोविजंस बनाए जाते हैं, ठीक है। किस चीज के लिए, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में जैसे अगर आप देखोगे तो स्पेशल प्रोविजन बनाए जाते हैं ताकि वहां के आदमी के लिए वो लग्जरी नहीं है, वो नेसेसिटी है, क्योंकि वहां बाय लैंड या फिर वाटरवेज के थ्रू ट्रेवल करना बड़ा डिफिकल्ट है। तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में क्योंकि वहां पे टेरेन डिफिकल्ट है तो स्पेशल प्रोविजंस होते हैं, सब्सिडीज वगैरह ये सारी चीजें प्रोवाइड करवाई जाती है वहां के नागरिकों को, ठीक है। तो ये हो गया आपका एयरवेज, ठीक है, ये हो गया आपका एयरवेज। सिंपल एयरवेज, छोटा सा सिंपल सा सटीक सा टॉपिक है। हाँ जी, एयरपोर्ट की जो बात आ रही है तो मैप वर्क जब हम करेंगे ना तो इस चैप्टर का मैप वर्क भी है, ध्यान रखना, मतलब इस चैप्टर में इस टॉपिक का कि इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट्स कौन कौन से हैं, वो भी एक क्वेश्चन के फॉर्म में है। फाइन, चलो तो ये समझ में आ गया कि क्यों नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लोगों को स्पेशल प्रोविजंस दिए गए हैं, सब्सिडीज वगैरह, क्योंकि वहां पे डिफिकल्ट टेरेन है बहुत, ठीक है, वहां पे बाय वाया लैंड रूट या वाटरवेज के थ्रू पहुंचना बड़ा डिफिकल्ट होता है, ठीक है। चलो अब हमने ट्रांसपोर्ट वाला एक पार्ट कंप्लीट कर लिया चैप्टर का, ट्रांसपोर्ट कंप्लीट हुआ, बधाई हो। अब आता है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन क्या है? तो कम्युनिकेशन मतलब लोगों से बातचीत करना, वो पर्सनल भी हो सकता है, मास कम्युनिकेशन भी हो सकता है। फाइन, तो पर्सनल कम्युनिकेशन और मास कम्युनिकेशन, तो चैप्टर के तीन पिलर हैं, ट्रांस ट्रेड मतलब जैसे क्या है, transport, communication and trade. Trade पढ़ेंगे अभी हम, ट्रेड से ही तो lifeline of national economy, मतलब पूरी इकोनॉमी जुड़ी हुई है ट्रेड से, ठीक है। अब उस ट्रेड को फैसिलिटेट करने में ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन का इंपॉर्टेंट रोल होता है। ट्रांसपोर्ट हमने समझ लिया, कम्युनिकेशन समझते हैं, ठीक है। तो personal communication and mass communication दो तरह के कम्युनिकेशन होते हैं, one to one personal communication, ठीक है। मास कम्युनिकेशन मतलब क्या है कि मैंने चिल्ला दिया यूट्यूब पे, आप सबने सुन लिया, मास कम्युनिकेशन, ठीक है। तो दो तरह के कम्युनिकेशन होते हैं और there are different means of communication in India. Explain the communication networks in India, what are the different ways of communication in India. तो कम्युनिकेशन की अगर हम बात करें ना, तो इंडिया में कम्युनिकेशन के डिफरेंट मीन्स हैं, वो सारे एक एक करके मैं समझा देता हूं आपको। जैसे इंडियन पोस्टल नेटवर्क, ठीक है, पोस्टल नेटवर्क एक पर्सनल कम्युनिकेशन की तरह काम करते हैं, जहां पे आप क्या है, जहां पे आप जैसे देखेंगे तो लेटर्स वगैरह पहुंचा सकते हो। अब इंडियन पोस्टल नेटवर्क जो है ना, तो this is one of the largest postal network in the world. पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा पोस्टल नेटवर्क है Indian postal network. Handles parcels as well as personal written communication. Parcel भी हो गए, पर्सनल रिटन कम्युनिकेशन हो गए, ये सारी चीजें इंडियन पोस्टल नेटवर्क हैंडल करता है, ठीक है। फर्स्ट क्लास मेल्स हैंडल किए जाते हैं जिसमें कार्ड्स और एनवेलप्स होते हैं जो which are air lifted between the stations, ठीक है। एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन, मतलब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पहुंचाने के लिए उसको एयरलिफ्ट कर लिया जाता है via air transportation. First class mails हो गया ताकि फटाफट पहुंच जाए। दूसरा क्या है, सेकंड क्लास मेल, जैसे book packets, registered newspapers, periodicals, ये सेकंड क्लास मेल्स हो गए। और इनफैक्ट इन पोस्टल पैकेजेस को एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए सिक्स मेल चैनल्स चलती हैं सरकार के द्वारा, ठीक है, जो कि quick delivery of postal packages कर सके, ठीक है। तो ग्रीन चैनल हो गए, मेट्रो चैनल हो गए, राजधानी चैनल हो गए, तो ऐसे अलग अलग क्या आपको देखने को मिलते हैं, चैनल्स भी चलाए जाते हैं सरकार के द्वारा, ठीक है, अलग अलग चैनल्स भी चलाए जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया Indian postal network, Indian postal network हो गया, फाइन। इंडियन पोस्टल नेटवर्क के बाद में आता है टेलीकॉम। टेलीकॉम मतलब क्या है? टेलीकॉम मतलब हेलो, ठीक है। तो India again considering the population size, कम्युनिकेशन में हम देख रहे हैं हाँ एक कम्युनिकेशन नेटवर्क क्या हो गया, पोस्टल नेटवर्क हो गया, दूसरा है टेलीकॉम। तो India has the largest telecom networks in Asia, ठीक है। STD facility to every village in the country, तो इंडिया का considering the population size one of the largest telecom network है एशिया में, ठीक है। साथ ही साथ क्या है, STD facilities, subscriber trunk dial, तो पूरी कंट्री को जोड़ के रखा जिसने, तो गांव-गांव तक कनेक्टिविटी एसटीडी के थ्रू है, ठीक है। अब तो पर्सनल सेलफोन से तो नेटवर्क वैसे ही पहुंच गया, ठीक है। रेडियो की बात करें अगली चीज, ठीक है, तो रेडियो क्या है, रेडियो भी एक मींस ऑफ कम्युनिकेशन है, मास कम्युनिकेशन, जिसपे आपको क्या देखने को मिलता है कि ऑल इंडिया रेडियो जो आकाशवाणी है तो वो क्या है, वो गवर्नमेंट के द्वारा रेडियो चैनल जो चलाया जाता है, it broadcast a variety of programs, ठीक है, प्रोग्रामर्स नहीं आएगा, ठीक है, it broadcast a variety of programs, अलग-अलग प्रकार के बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है तो वो रेडियो पे ब्रॉडकास्ट किए जाते हैं। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं, टेलीविजन। टेलीविजन की अगर बात करें हम तो टेलीविजन में क्या आएगा, टेलीविजन में आ जाएगा कि जैसे अगर आप देखेंगे तो कितने ही चैनल्स होते हैं और उन चैनल्स के द्वारा क्या है, बहुत सारा मास कम्युनिकेशन किया जाता है, प्रोग्राम्स आ रहे हैं, मैच आ रहे हैं, न्यूज आ रहे हैं, मूवीज आ रही हैं। अब गवर्नमेंट का जो, जैसे अगर आप देखेंगे कि टेलीविजन के द्वारा क्या कम्युनिकेशन नेटवर्क है, तो दूरदर्शन जो है वो नेशनल टेलीविजन ऑफ इंडिया है, ठीक है, largest terrestrial network, largest terrestrial network की अगर हम बात करें, जो किसी टेलीविजन नेटवर्क का सबसे बड़ा अगर स्प्रेड देखोगे तो वो है दूरदर्शन, सत्यम शिवम सुंदरम, ठीक है। देखिए होगा कभी दूरदर्शन, बताना मुझे कमेंट्स में। टेलीविजन नेटवर्क के बाद में आते हैं न्यूज़पेपर पे, ठीक है। न्यूज़पेपर की अगर हम बात करें तो न्यूज़पेपर में क्या आता है भाई साहब, ठीक है, न्यूज़पेपर में जैसे अगर आप देखोगे तो देश के अंदर कितनी ही भाषाओं में अलग-अलग तरह से क्या किया जाता, आ, क्या किया जाता है कि न्यूज को पब्लिश किया जाता है, ठीक है। तो India published a large number of newspapers and periodicals annually, ठीक है, अबाउट 100 लैंग्वेजेस एंड डायलेक्ट्स, ठीक है। तो इंडिया में 100 से ज्यादा भाषाओं में आपको क्या देखने को मिल रहा है कि न्यूज़पेपर पब्लिश किए जाते हैं, ठीक है, और वो, अ, पूरी कंट्री में all over the country spread हुआ है। फाइन। लास्ट में जैसे देखोगे फिल्म्स भी एक मींस ऑफ कम्युनिकेशन है। माना कि मूवी में आप बात नहीं कर पाते हो हीरो से, लेकिन क्या है वो आप तक तो मैसेज पहुंचा पा रही है ना। तो इस कारण से आप देखेंगे तो short films, full length movies, ये सारा सब कुछ इंडिया में बहुत प्रोड्यूस होता है। फाइन। तो India is the largest producer of feature films, feature films की largest producer India. The central board of film certification certify both Indian and the foreign films, ठीक है। तो सेंसर बोर्ड जो है तो इन फिल्म्स को सर्टिफाई भी करता है कि क्या पब्लिश हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, सही चीजें जा रही है, नहीं जा रही है, ये सारी चीजें सेंट्रल बोर्ड जो है तो सर्टिफाई करता है। So these are the means of communication, समझ में आया? ये सारे क्या है, ये सारे के सारे मींस ऑफ कम्युनिकेशन हो गए। आगे बढ़ते हैं, आगे है आपके सामने इंटरनेशनल ट्रेड। अब आते हैं इंटरनेशनल ट्रेड पे। क्या होता है इंटरनेशनल ट्रेड? तो कहानी यह है कि हमने पढ़ लिया पूरा का पूरा ट्रांसपोर्ट, पूरा का पूरा कम्युनिकेशन, ट्रांसपोर्ट हो गया, कम्युनिकेशन हो गया। अब आते हैं हम ट्रेड पे। तो ट्रेड भी दो तरह का होता है। When goods are being exchange, ये ट्रेड हो गया। अब when goods are being exchange beyond the domestic territories, मतलब एक कंट्री के बाहर जब आप गुड्स को एक्सचेंज कर रहे हो तो वो इंटरनेशनल ट्रेड में आ जाएगा, ट्रेड और इंटरनेशनल ट्रेड, ठीक है। तो the exchange of goods and services among people, states and countries is refined, ठीक है, एज ट्रेड, ठीक है। तो अब आप डिफाइंड होगा और रिफाइंड नहीं होगा, ठीक है। तो exchange of goods and services among people, states and countries is defined trade, and when the exchange is specifically between the countries, दो देशों के बीच में जब एक्सचेंज हो रहा है तो उस एक्सचेंज को क्या कहा जाता है? उस एक्सचेंज को कहा जाता है इंटरनेशनल ट्रेड, ठीक है। उस एक्सचेंज को कहा जाता है इंटरनेशनल ट्रेड, समझे। तो when such trade takes place between two countries it is known as international trade. जब इस तरह का ट्रेड होता है, दो देशों के बीच में ट्रेड होता है, तो उसे इंटरनेशनल ट्रेड कहा जाता है, उसे इंटरनेशनल ट्रेड कहा जाता है, ठीक है। समझ में आया ना? ट्रेड सिंपल, ट्रेड और दो देशों के बीच का trade international trade, exchange of goods and services. अब पॉइंट क्या है कि आपको एक चीज समझना होगी कि ट्रेड करना क्यों है। चुपचाप अपनी अपनी जगह सामान उगाओ, खाओ, खुश रहो, ट्रेड क्यों करना है? तो हमें एक चीज समझ में आती है कि रिसोर्सेज जो होते हैं ना वो स्पेस बाउंड होते हैं, मतलब कोई भी रिसोर्स है तो वो एक ही स्पेस तक सीमित रहेगा, फाइन। जैसे मान लो कि अगर मिनरल्स है तो छोटा नागपुर प्लेटू में बहुत मिनरल्स है, हमने पढ़ा है मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज में। अब वो मिनरल्स की जरूरत तो कश्मीर में भी, वो मिनरल्स की जरूरत तो तमिलनाडु में भी है, तो वो मिनरल्स को तमिलनाडु तक, कश्मीर तक कैसे पहुंचाओगे आप? ट्रेड के थ्रू। तो इस सेंस में ट्रेड बहुत एसेंशियल है। क्यों? क्योंकि रिसोर्सेज आर स्पेस बाउंड, जो संसाधन है हमारे पास में वो स्पेस बाउंड है, they are concentrated to a specific space, ठीक है। तो therefore international trade is necessity, जरूरत है ये हमारी, ठीक है, ये हमारी जरूरत है। अब ट्रेड जो होते हैं ना, तो ट्रेड में भी क्या होते हैं, अलग-अलग टाइप्स होते हैं। कैसे? एक होता है बैलेंस ऑफ ट्रेड का कंसेप्ट, आगे मैं उसकी डेफिनेशन बताने से पहले आपको समझा देता हूं। मान लो ये कंट्री ए है, ये कंट्री बी है। अब कंट्री ए ने सौ रुपए का सामान कंट्री बी को दे दिया, ठीक है, और बदले में कंट्री बी ने पचास रुपए का सामान कंट्री ए को दिया। तो अब क्या इन्होंने, इन्होंने पचास रुपए का ही सामान दिया, इन्होंने सौ रुपए का सामान दिया, सौ रुपए का सामान दिया तो बदले में कितने रुपए लिए होंगे? सौ रुपए लिए होंगे। कमाए कितने? सौ, और लुटाए कितने? पचास। तो अभी भी क्या हो गया, प्रॉफिट में रह गए कितना, प्लस फिफ्टी में रह गए। तो अब आपको क्या देखने को मिल रहा है कि इनके बीच में जो ट्रेड हुआ, इस ट्रेड में पचास रुपए प्लस में है ए और पचास रुपए माइनस में है बी। क्यों? क्योंकि बी ने क्या किया, सौ रुपए दिए और कमाए पचास ही। तो बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है? The difference between the exchange of goods and commodities, the difference between the import and export, ये बैलेंस ऑफ ट्रेड होता है, समझे? मतलब कि ट्रेड में बैलेंस क्या बच रहा है, fine. The difference between the export and import of any country is known as balance of trade.
समझ गए? Difference between the import and export of any country is known as balance of trade. Fine. अब बैलेंस ऑफ ट्रेड दो तरह के होते हैं, एक फेवरेबल एक अनफेवरेबल। सिंपल है, क्या हो रहा है कि फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड कब होगा? जब कंट्री ए ने सौ रुपए का सामान दिया और पचास रुपए का ही सामान लिया, सौ रुपए का सामान दिया पचास का ही सामान लिया, तो ये प्लस फिफ्टी में रहेंगे, तो कंट्री ए के लिए क्या हो गया? फेवरेबल हो गया, है ना। व्हेन एक्सपोर्ट्स, जब आप ज्यादा सामान दे रहे हो तो पैसा ज्यादा कमाओगे और सामान कम ले रहे हो तो पैसा देना कम पड़ेगा, तो when exports are more than imports, ये फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड हो गया। दूसरा अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड कब होता है? जब exports are less than the imports या फिर imports are more than the export. अगर यही सिचुएशन उल्टी कर दें हम, कैसे उल्टी कर दें कि कंट्री ए ने पचास रुपए का ही सामान बेचा था और अंदर जो सामान बुलवाया इंपोर्ट किया वो सौ रुपए का किया, तो अब माइनस फिफ्टी में है कि भैया हमें सौ रुपए देना पड़े इनको और हमने उनसे लिए पचास ही, ठीक है। तो यहां पे क्या हो गया? अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड हो गया, ठीक है। सिंपल है, when exports are more than the imports favourable, when exports are less than the imports, और, और ऐसे बोलते हो कि imports are more than the export, unfavourable हो गया, ठीक है। तो favourable unfavourable balance of trade समझ में आना चाहिए। अब इंडिया क्या खरीदता है क्या बेचता है, तो कमोडिटीज विच इंडिया एक्सपोर्ट्स, जैसे एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स हो गए, और हो गया, मिनरल हो गया, जेम्स हो गया, ज्वेलरी हो गया, ये सब हम एक्सपोर्ट करते हैं, बेचते हैं। और जो हम इंपोर्ट करते हैं तो जैसे पेट्रोलियम के हमारे यहाँ कमी है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो गए, पर्ल्स हो गए, प्रीशियस स्टोन्स हो गए, तो ये सारी कमोडिटीज हम इंपोर्ट करते हैं। समझ में आ गया? तो ये ट्रेड था। ट्रेड में क्या ध्यान रखना है? Trade, international trade, balance of trade, favourable, unfavourable, that's it. खुश रहो, ठीक है। तो India has emerged as the software giant at the international level. और अब जब हम ट्रेड की बात करते हैं ना, तो हम इंटरनेशनल ट्रेड में हमारे सॉफ्टवेयर बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ सॉफ्टवेयर इंजीनियर बहुत सारे हैं, तो इस तरह से we emerged as a software giant at international level. Clear हुआ? लास्ट टॉपिक है आपका टूरिज्म एज अ ट्रेड। अब टूरिज्म को आप ट्रेड की तरह कैसे देख रहे हो? ट्रेड में तो गुड्स एंड सर्विसेज का एक्सचेंज होता है। क्या बोला? सर्विसेज। तो सर्विसेज में जैसे अगर आप देख रहे हैं कि आपके यहाँ कोई फॉरेनर्स आ रहे हैं आपके देश में, तो यहाँ आएंगे, घूमेंगे, खाना खाएंगे, रुकेंगे, तो वो क्या कर रहे हैं? वो इन सर्विसेज को जब अफोर्ड करेंगे तो वो पैसा खर्च करके जाएंगे। पैसा खर्च करके जाएंगे तो आपके यहाँ क्या हुआ? इंपोर्ट हुआ, ठीक है। किस चीज का? पैसे का इंपोर्ट हुआ, मतलब आपके यहाँ पैसा आया एक तरह से, ठीक है। तो आपको क्या मिलेगा उससे? आपको पैसा मिलेगा। ट्रेड वही है कि जहां पे वेल्थ जनरेशन हो रही हो, ठीक है। तो more than 15 million people are engage in tourism industry, ठीक है। और ये लोग जो है तो कोई गाइड है, कोई ट्रैवलर है, कोई हॉस्पिटैलिटी से जुड़ा हुआ है। तो 15 मिलियन से ज्यादा लोग टूरिज्म इंडस्ट्री में जुड़े हुए हैं, ये पैसा खर्च करते हैं और मतलब ये 15 मिलियन से ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं यहाँ पे, और ये लोग अपनी जीवन जो है, अपना कह सकते हैं जीवन यापन जो है तो वो टूरिज्म इंडस्ट्री से कर रहे हैं। टूरिज्म इंडस्ट्री के फायदे क्या वो भी बताएंगे। जैसे टूरिस्ट जब आते हैं तो उससे नेशनल इंटीग्रेशन होता है, देश जुड़ता है, नेशनल इंटीग्रेशन होता है, लोकल हैंडीक्राफ्ट को उससे फायदा मिलता है, ठीक है। कैसे कि एक टूरिस्ट आया, उन्होंने देखा वाह इतना अच्छा सामान बनाया, हाथ से बनाया, मैं लेके जाऊंगी, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि लोकल हैंडीक्राफ्ट को फायदा मिल रहा है, ठीक है। Provides employment to many, fine. Similarly question ऐसे ही बनता है, what are the benefits of tourism, तो आप यही पॉइंट लिख सकते हो कि इट प्रमोट्स नेशनल इंटीग्रेशन। कोई जैसे मान लो कोई यूएसए से इंडिया आया, इंडिया आया तो उसको इंडिया का कल्चर बहुत अच्छा लगा, लोगों से बातचीत करके बहुत अच्छा लगा, तो वो बाहर जब वापस जाएगा अपने देश में तो बताएगा कि इंडिया के लोग अच्छे हैं, नेशनल इंटीग्रेशन हो रहा है, ठीक है। Provide support, provide supports and to local handicrafts, ठीक है, जो लोकल हैंडीक्राफ्ट्स है उनको सपोर्ट मिलता है। कल्चरल परस्यूट्स, ठीक है, वो हमारे बारे में जानते हैं, हम उनके बारे में जानते हैं, ठीक है। It develops an international understanding about our culture and heritage. Internationally हम अपने आप को कैसे प्रोजेक्ट कर सकते हैं, तो लोग हमें आके देख के जाएं, जो टूरिस्ट आएंगे वो देख के जाएंगे, वो जो एक्सपीरियंस यहां लेंगे वो अपने देश में बताएंगे। तभी हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जब कोई टूरिस्ट आता है ना, तो आउट ऑफ जेनरोसिटी और आउट ऑफ द वे जाके अगर कुछ करना पड़े तो वो करो, परेशान मत करो, उन्हें कंफर्ट फील करवाओ। क्यों? क्योंकि वो आपके देश की इमेज लेके जा रहे हैं यहां से, ठीक है। ये हो गया। फॉरेन टूरिस्ट जो है इंडिया आते हैं क्यों? फॉर हेरिटेज देखने के लिए, इतने मंदिर हैं हमारे यहाँ, ठीक है, तो वो देखने आते हैं कि कैसे भव्य इमारतें बनी है ये, ठीक है। इको टूरिज्म, ठीक है, कल्चरल टूरिज्म, यहाँ का कल्चर समझने आते हैं, फाइन। एडवेंचर के लिए आते हैं, बहुत सारे उत्तराखंड में आपको मिल जाएंगे। Medical and business tourism, India में इलाज सस्ता होता है, ठीक है, तो उसलिए भी आते हैं। So these are the reasons why the tourist visit India, fine. तो ये था टूरिज्म एज अ ट्रेड। अब क्या है, अब ये है टेलीग्राम चैनल की लिंक, ठीक है। ये जो नोट्स आपने पूरे देखे मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। चैप्टर हुआ हमारा यहाँ पे समाप्त। क्या क्या पढ़ा हमने, जैसे अगर आप देखोगे तो पूरा transportation, land, waterways, airways, communication में हमने देखा what are the different means of communication, and the last one trade. तो ट्रेड में हमने टूरिज्म एज ट्रेड भी देखा और ट्रेड को भी समझा, ट्रेड क्या है, इंटरनेशनल ट्रेड क्या है, बैलेंस ऑफ ट्रेड, ठीक है, फेवरेबल अनफेवरेबल। तो ये पूरा चैप्टर था। आशा करता हूं ये सारी चीजें आपको बेहतरीन तरह से समझ में आई है। जो cbse बोर्ड वाले बच्चे हैं तो आपका ये 2023-24 वाले एकेडमिक ईयर में चैप्टर नहीं आना है, सिर्फ इसका मैप वर्क आना है जो कि हम अलग से भी करेंगे। और State Boards वाले बच्चे खुश रहो, मुस्कुराते रहो। अभी के लिए साइन ऑफ करता हूं। Signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.